Yes people, good morning, good afternoon, good evening. कैसे हैं सब लोग? होप सो आप सब लोग बहुत बढ़िया रहेंगे। मैं बता दूं मैं भी बहुत अच्छा हूं। तो आज से हम स्टार्ट करने वाले हैं आपके amendment lecture for the May and November 2021 exam के लिए। And for your examination May and November 2021 Finance Act 2020 is applicable. और उसके साथ में एक बीच में एक और एक्ट आया था in the month of the September 2020, means एक ऑर्डिनेंस आया था। और ऑर्डिनेंस कब आता है? जब पार्लियामेंट सेशन में नहीं होती, तो कोरोना की वजह से एक ऑर्डिनेंस आया था, फिर उसको एक्ट में बदल दिया गया। And that is taxation relaxation in certain provision and amendment act 2020 है, that is applicable for your examination. तो आज से हम पढ़ेंगे जितने भी अमेंडमेंट्स हैं आपके एग्जाम के लिए, CA Final के लिए, वो सब हम डिस्कस करने वाले हैं। अब आप मुझे पूछोगे कि सर एक बात बता दो, बुक जो है वो हम नई ले लें या फिर बुक्स जो हमारे पास पुरानी वाली, अगर हो सकता है किसी बच्चे के पास पुरानी वाली बुक रहे जो मई नवंबर 2020 के लिए एप्लीकेबल थी वो रहे, तो वो कंटिन्यू कर सकते हैं या नहीं। मेरा एक पर्सनल एडवाइस रहेगा इस बार के लिए आप बुक जो है उसको नई वाली बुक ले ले, जो न्यू बुक मार्केट में अवेलेबल है वो ले ले। इसका रीजन बीइंग कि बहुत सारे अमेंडमेंट है इस बार, और बहुत सारे अमेंडमेंट है, और इस बार हर अमेंडमेंट से रिलेटेड क्वेश्चन मैंने कॉम्पैक्ट में डाला है। हर एक अमेंडमेंट से रिलेटेड आपको क्वेश्चन वहां पे देखने को मिलेगा। तो जिससे क्या होगा, क्योंकि आईसीएआई का मटेरियल अगर आप देखोगे, अभी आईसीएआई ने जो मटेरियल रिलीज किया उस आईसीएआई के मटेरियल में एक भी अमेंडमेंट से रिलेटेड क्वेश्चन नहीं है। एक क्वेश्चन डाला है इक्वलाइजेशन लेवी में, बाकी जगह कहीं पे भी अमेंडमेंट से रिलेटेड क्वेश्चन नहीं है। तो मैं बता दूं मैंने हर जगह अमेंडमेंट से रिलेटेड क्वेश्चन डाले हैं, तो उससे आपको ईजी रहेगा उसको समझने के लिए, और इन लेक्चर्स में हम पढ़ने वाले हैं उनको। कोई बात नहीं, नहीं खरीद सकते बुक, आप जेरोक्स ले लो। अगर आपको लगता है जेरोक्स से पढ़ सकते हैं तो आप प्लीज जेरोक्स ले लो, बट मेरा एडवाइस ये रहेगा आप नई बुक है उसको रेफर करोगे। तो आपको जो बुक मिलेगी, यहाँ पे हम अमेंडमेंट लेक्चर में ये वाली बुक से डिस्कस करने वाले हैं। तो इसका कवर है, ये बहुत प्यारा सा है, इसके पीछे एक बंदे का फोटो भी दे रखा है। ये वॉल्यूम नंबर 1 है, तो ये वॉल्यूम नंबर 1 है, और इसके जैसा का जैसा एक वॉल्यूम नंबर 2 भी है। और वॉल्यूम नंबर 2 जो है उसमें 30 मार्क्स का इंटरनेशनल टैक्सेशन कवर किया गया है, उसके बाद में केस लॉज कवर किए हैं, और उसके बाद एमसीक्यूज के जितने भी सेट है वो हमने 16-17 सेट है वो एमसीक्यूज के कवर किए हैं इस बुक में। इस साल मैं बता दूं बुक में नया क्या है, तो इस साल बुक में आपको वॉल्यूम 1 में एक चार्ट मिलेगा, एक बड़ा ही प्यारा सा चार्ट है, और ये चार्ट मैंने आपके लिए बनाया है जिससे कि आप फेसलेस असेसमेंट और फेसलेस अपील को अच्छे से समझ पाओ। तो इतना बड़ा ये चार्ट है, आपको दिख नहीं रहा होगा I think, yes वो बहुत सा वो ग्रीन है ना चार्ट का कलर, तो इसके लिए वो ऐसा हो गया है। तो चार्ट का कलर थोड़ा ग्रीन है, उसकी वजह से वो एब्जॉर्ब हो गया हमारे कैमरे में।
तो यहाँ पे ये ऐसा एक चार्ट है बड़ा सा जिसमें आपको फेसलेस असेसमेंट और फेसलेस अपील से रिलेटेड चीजें दे रखी है। आप अपने साथ जरूर रखें ये चार्ट को, जिससे क्या होगा कि फटाफट आप उसको रेफर कर सकते हैं। बाकी मैंने मेरे यूट्यूब, वो क्या बोलते हैं, टेलीग्राम चैनल पे भी इसका पीडीएफ भी शेयर कर रखा है, तो आप चाहिए तो वहां से पीडीएफ से आप जेरोक्स ले सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। अब एक चीज समझना, ये आपकी बुक्स है सर, जितने भी आईसीआई के मटेरियल में अमेंडमेंट्स दिए हैं, आईसीआई मटेरियल में बहुत बार अभी तक आजकल मार्केट में ऐसा चल रहा है कि आईसीआई मटेरियल बहुत ज्यादा चेंज हो गया and all that thing. DT में ऐसा कुछ भी नहीं है। डीटी में जो आईसीआई मटेरियल में दे रखा है एवरीथिंग we have covered, हर चीज हमने कवर कर ली है और हमने हर अमेंडमेंट से रिलेटेड क्वेश्चंस भी दे रखे हैं। तो ज्यादा टाइम ना लेते हुए आपका हम अमेंडमेंट चालू करते हैं for your examination, that is May and November 2021 examination. उसके लिए आपका फाइनेंस एक्ट है वो 2020 रहेगा और यहां पे आपका जो प्रीवियस ईयर है वो 2021 रहेगा, असेसमेंट ईयर 21-22। तो सबसे पहला हम डिस्कस करने वाले हैं सर टैक्स रेट में क्या अमेंडमेंट है। तो टैक्स रेट में पहला अमेंडमेंट तो यह है कि भैया कंपनी का टैक्स रेट क्या होता है। तो मैं बता दूं आपका कंपनी का टैक्स रेट क्या होता है, लास्ट ईयर तक कैसा था कंपनी का टैक्स रेट 30% नॉर्मली, बट अगर किसी कंपनी का 17-18 का टर्नओवर अप टू 400 करोड़ है तो उसके लिए 25%, वहां वो 17-18 था, उसकी जगह हो गया है 18-19। तो इस बार के लिए मींस प्रीवियस ईयर 2021 का जब भी आप रिटर्न फाइल करोगे फॉर असेसमेंट ईयर 21-22 के लिए, कंपनी के लिए टैक्स रेट क्या रहेगा। डोमेस्टिक कंपनी की अगर मैं बात करूंगा तो डोमेस्टिक कंपनी के केस में एक चीज ध्यान रखना, डोमेस्टिक कंपनी के केस में normal tax rate is 30%, but किसी डोमेस्टिक कंपनी का अगर प्रीवियस ईयर 18-19 का, we are saying that previous year 18-19 का टैक्स किसके लिए निकाल रहे हो, प्रीवियस ईयर 2021 के लिए, बट 18-19 का टर्नओवर is up to 400 crore, तो उस केस में आपका टैक्स रेट है वो 25% रहेगा। That is the first amendment in the tax rate. उसके बाद में उसके बाद में उसके बाद में उसके बाद में आपका जो अमेंडमेंट है, कुछ स्पेशल रेट्स में अमेंडमेंट है, बट स्पेशल रेट वाला अमेंडमेंट अभी थोड़ी देर के बाद लेता हूं। उससे पहले आप इस पेज पे आ जाओ, आप जो है वो आपके पास ये बुक रहेगी, उस बुक में आप पेज नंबर जहां स्पेशल रेट्स खत्म हो जाती है उसके बाद यहां पे आ जाओ, relief for the enhance surcharge to individual HUF, AOP, BOI and artificial juridical person. अब एक चीज समझना आप लोग, इधर देखो, जो individual HUF, AOP, BOI, artificial juridical person रहता है उसके लिए सर टैक्स रेट क्या रहती है, tax rate, slab rate and वो है। सर सरचार्ज कैसे लगता है? तो सरचार्ज लगता है if your total income is more than 50 lakh up to 1 crore तो 10%, 1 करोड़ से ज्यादा है अप टू 2 करोड़ तक है तो आपका 15%, मोर देन 2 करोड़ अप टू 5 करोड़ है तो उस केस में 25% एंड मोर देन 5 करोड़ है then 37%। ये आपका सरचार्ज का रेट रहता है। अब एक चीज समझना, हमने लास्ट ईयर पढ़ा था, हमने लास्ट ईयर ये पढ़ा था कि अगर मान लो आपका long term capital gain one triple one A वाला है, sorry long term capital gain one one two A वाला है, या फिर short term capital gain triple one A वाला है, तो अगर individual HUF AOP BOI artificial juridical person के केस में लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन है वन वन टू ए वाला या फिर शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन है ट्रिपल वन ए वाला, ये long term capital gain one one two A वाला कौन सा होता है? That is LTCG on equity share, equity oriented mutual fund, units of business trust. आपने एसटीटी पे किया, long term capital gain in excess of 1 lakh will be taxable at the rate 10% and short term हुआ तो उस केस में 15% की रेट से टैक्स लगता है। अब एक बात बताऊं मैं आपको, हमने ये पढ़ा था कि ये जो अगर आपकी इनकम में ये वाले कैपिटल गेन है LTCG one one two A and STCG triple one A, तो individual HUF AOP BOI artificial juridical person कितना भी इनकम हो, आप पे मैक्सिमम सरचार्ज कितना लगेगा? मैक्सिमम सरचार्ज जो था इन इनकम पे, कैपिटल गेन पे, that is 15%। Maximum surcharge है वो आपका 15% लगेगा, ऐसा लिखा हुआ था। क्या individual HUF AOP BOI artificial juridical person में नॉर्मल सरचार्ज जो है वो आपका 37% तक जाता है अगर 5 करोड़ से ज्यादा इनकम है तो। But when it comes to the LTCG one one two A and STCG triple one A, उसके केस में आपको मैक्सिमम जो सरचार्ज लगेगा वो मैक्सिमम सरचार्ज आपका 15% की रेट से लगेगा। मैक्सिमम सरचार्ज 15% की रेट से लगेगा। इस बार ये अमेंडमेंट है कि यहां पे LTCG one one two A, STCG triple one A, इसके साथ में इन्होंने यहां पे डिविडेंड इनकम को भी जोड़ दिया है। अगर बेटा आपका कोई डिविडेंड इनकम है, क्या है डिविडेंड इनकम, तो डिविडेंड जो मिलता है वो डिविडेंड के केस में भी आपको मैक्सिमम सरचार्ज 15% लगेगा, भले डिविडेंड इनकम कितना भी हो। आपको 10 करोड़ का डिविडेंड मिला तो टैक्स रेट तो नॉर्मल स्लैब रेट से लगेगा, लेकिन आप पे जो सरचार्ज है वो मैक्सिमम 15% की रेट से रहेगा। तो इन सिंपल वर्ड में आपको बोल दूं कि in case of the individual HUF AOP BOI artificial juridical person, इनके केस में जो हायर सरचार्ज है वो 25-37% नहीं लगेगा। कब? अगर उनकी इनकम में LTCG one one two A है या STCG triple one A है या डिविडेंड का इनकम है। और मैं बता दूं इस बार से डिविडेंड का इनकम टैक्सेबल है, वो डीडीटी वीडीटी हटा दिया भैया इस साल से। There is no DDT concept, DDT हटा दिया, अब डिविडेंड आपके हाथ में टैक्सेबल होगा, आपके आईएफओएस में टैक्सेबल होगा। और मैं बता दूं अगर आपका डिविडेंड है या फिर एलटीसीजी ये कैपिटल गेन है तुम्हारे शेयर मार्केट वाले, तो उन केस में मैक्सिमम मैक्सिमम सरचार्ज कितना लग सकता है? 15% लग सकता है। इससे रिलेटेड हमने एग्जाम्पल लिया है करके, ठीक है। तो आप सीधा एक काम करो, एग्जाम्पल नंबर थर्ड पे आओ, बड़ा ही इंटरेस्टिंग एग्जाम्पल। और जैसा मैंने बोला है हर चीज का मैंने एग्जाम्पल लिया है, हर अमेंडमेंट के लिए आपको एग्जाम्पल है वो बुक में मिलेगा। तो देखो बेटा, आ जाओ सब लोग एग्जाम्पल नंबर थर्ड पे। तो देखो क्या दे रखा है, all people just pay attention.
Mister Bibi, a resident, age 31 years, his income detail for the previous year 2021 are as follows. तो इस साल का इनकम का डिटेल दे रखा है आपको। कैपिटल गेन 112A वाला 2 लाख है, कैपिटल गेन ट्रिपल वन ए वाला 4 लाख है, एंड डिविडेंड का इनकम है वो 13 लाख है, और अदर इनकम है वो 3 करोड़ 34 लाख है। ये हमारा इनकम है। Calculate tax liability for the assessment year 21-22 के लिए टैक्स लायबिलिटी निकालना। सबसे पहली चीज तो ये समझो कि भैया अपना टोटल इनकम कितना है। तो जब हम टोटल इनकम कैलकुलेट करने जाएंगे तो 2 lakh plus 4 lakh plus 13 lakh plus 3 crore 34 lakh, it's comes to the 3 crore 53 lakh. अब एक बात बताओ, 3 करोड़ 53 लाख है, ये हमारा टोटल इनकम है। अब आप ऐसे तो देखोगे कि इनकम जो है वो 2 करोड़ से ज्यादा है तो आपका सरचार्ज 25% होना चाहिए। अगर आपका इनकम है वो 2 करोड़ से ज्यादा है तो आपको सरचार्ज 25% होना चाहिए। लेकिन एक चीज समझना, जो भी आपका इस पे टैक्स आएगा 112A वाले, triple one A and dividend पे, इस पे जो टैक्स आएगा उस पे मैक्सिमम सरचार्ज आप कितना लगाओगे, 15%। कितना लगाओगे, 15%। लेकिन एक बात बताओ, यहां दिक्कत यह आती है कि सर टैक्स निकालेंगे कैसे। तो मैं एक बात बताऊं, 353 मींस 3 करोड़ 53 लाख में से जो आपका LTCG 112A वाला है 2 लाख, उस 2 लाख पे तो टैक्स कितना आएगा, ऐसे मैंने नीचे कैलकुलेट करके दिया है तो मैं नीचे से ही रेफर करवा देता हूं। एक बात बताओ मुझे सर, ये LTCG 112A 2 lakh है तो 2 लाख पे तो टैक्स कितना आएगा, 1 लाख पे कोई टैक्स नहीं लगेगा, एंड ऑन रिमेनिंग 1 लाख 10% 10,000 आएगा। तो ये देखो मैंने 10,000 ले लिया। अब एक चीज समझना, capital gain triple one A वाला कितना है, 4 लाख, सो 4 लाख पे 15% कम्स टू द 60,000, तो ये तुम्हारा 60,000 आएगा। अब एक बात बताओ, ये जो डिविडेंड इनकम है, ये डिविडेंड इनकम तो आपके स्लैब रेट से ही जाएगा। जो डिविडेंड इनकम है ये डिविडेंड इनकम तो स्लैब रेट से जाएगा, और आपका अदर इनकम कितना है, 3 करोड़ 34 लाख है। तो आप एक काम करो ना, 3 करोड़ 34 लाख प्लस आप 13 लाख कर दो, तो it's comes to the 3 crore 47 lakh. और ये जो 3 करोड़ 47 लाख आया, इस पे फिर आप स्लैब रेट से टैक्स निकालो। 3 करोड़ 47 लाख पे स्लैब रेट से टैक्स निकालो। I assume that 115 BAC नहीं लिया, ये बीएसी क्या होता है अभी चालू करते हैं थोड़ी देर में, ठीक है। तो यहां पे 3 करोड़ 47 लाख पे टैक्स कितना आएगा, तो माइनस 10 लाख तक तो स्लैब रेट से, और मल्टीप्लाई बाय 30% करो तो कितना, 1 करोड़ वन, 1 crore 1 lakh ten thousand plus 1 lakh twelve thousand five hundred, it's comes to the 1 crore 1 crore two lakh twenty two thousand five hundred. ये आपका टैक्स आता है किस पे, 3 करोड़ 47 लाख पे। तो आपका टोटल टैक्स इतना आया। अब एक बात बताओ, सरचार्ज कितना लगाओगे, तो मैं बोलूं डिविडेंड वाला जो टैक्स है STCG triple one A वाला and LTCG one one two A वाला, इन तीनों का जो टैक्स आएगा उन तीनों के टैक्स पे मैक्सिमम सरचार्ज 15% से लगेगा। कितना लगेगा, 15% से। तो मैं एक बात बताऊं, आप एक काम करो, यहां पे इधर देखो, समझने की कोशिश करना, आप यहां पे देखो तो मैं बताऊं यहां पे टेन थाउजेंड एंड सिक्सटी थाउजेंड जो है, टेन थाउजेंड एंड सिक्सटी थाउजेंड वो तो अपने को पता है कि वो कैपिटल गेन। अब एक बात बताओ, इसमें डाउट ये आया कि सर ऐसा कैसे पता चले कि ये हमारा जो one crore two lakh twenty two thousand five hundred का टैक्स है, इसमें डिविडेंड वाला कितना टैक्स है? भैया ये one crore two lakh twenty two thousand five hundred तो थ्री करोड़ फोर्टी सेवन लाख पे टैक्स है, तो इसमें डिविडेंड वाली इनकम पे कितना टैक्स है? तो सीधी सी बात है, आप प्रपोर्शनेट कर लो। मैं प्रपोर्शनेट कैसे करूंगा? मैं क्या करूंगा, one crore two lakh twenty two thousand five hundred ये कितने पे है? थ्री करोड़ फोर्टी सेवन लाख पे है, थ्री करोड़ फोर्टी सेवन लाख पे, तो मल्टीप्लाई बाय आप कितने से करोगे? आपका डिविडेंड कितना था? थर्टीन लाख था, तो मल्टीप्लाई बाय आप थर्टीन लाख से कर दो, मल्टीप्लाई आप थर्टीन लाख से कर दो तो आपको मिल जाएगा यहां पे tax that's comes to the आपका three lakh eighty two thousand nine seventy six, three lakh eighty two thousand nine seventy six. अब एक काम करो, आप जो डिविडेंड वाला जो टैक्स है three eighty two nine seventy six, इस पे आप सरचार्ज कितना परसेंट लोगे? पंद्रह परसेंट। तो यहां पे देखो मैंने क्या किया, सरचार्ज ऑन डिविडेंड जो है इस पे पंद्रह परसेंट लिया, किस पे? Three eighty two nine seventy six multiply by पंद्रह परसेंट। तो देखो मेरा कैसे आएगा, three eighty two nine seventy six multiply by fifteen percent, it's comes to the fifty seven four four six. And तुम्हारा जो एसटीसीजी और एलटीसीजी था one one two and triple one A वाला, वो कितना था? वो तो सेवेंटी थाउजेंड था, तो सेवेंटी थाउजेंड का भी आपका पंद्रह परसेंट, तो it's comes to the ten thousand five hundred. और बाकी जो रिमेनिंग टैक्स बचा, रिमेनिंग टैक्स आप कैसे निकालोगे? तो जो आपका one crore two lakh twenty two thousand five hundred, इसमें से आप three lakh eighty two thousand nine seventy six को लेस कर दो, तो जो रिमेनिंग बचा ninety eight lakh thirty nine thousand five twenty four, ninety eight lakh thirty nine thousand five twenty four, उसको मल्टीप्लाई बाय आप ट्वेंटी फाइव परसेंट से कर दो, it's comes to the twenty four lakh fifty nine thousand eight eighty one, twenty four lakh fifty nine thousand eight eighty one, twenty four lakh fifty nine thousand eight eighty one है, ये आपका यहाँ पे आ जाएगा टैक्स। इस पे आपका ट्वेंटी फाइव परसेंट आपने सरचार्ज लिया। You got my point और नॉट? अरे बोलो ना, समझा कि नहीं समझा? आप लोगों को समझा या नहीं समझा? यस सर, समझा हमको। तो बड़ा सिंपल है, मैंने बोला individual H U F, AOP, BOI and artificial juridical person, उसमें सरचार्ज कितना लगता है? Ten, fifteen, twenty five and thirty seven, but twenty five and thirty seven percent surcharge नहीं लगेगा। कब? जब आपका एलटीसीजी वन वन टू ए वाला है, एसटीसीजी ट्रिपल वन ए वाला है, या फिर आपका डिविडेंड का इनकम है, डिविडेंड का इनकम है, तो उस केस में आपको वो हायर सरचार्ज twenty five thirty seven नहीं लगेगा। मैक्सिमम आपको कितना लगेगा वहां? मैक्सिमम आपको जो सरचार्ज लगेगा That is that is that is maximum जो सरचार्ज लगेगा that is 15%, ठीक है। और एक और चीज समझना, इन तीन इनकम की वजह से अगर तुम्हारी अदर इनकम 2 करोड़ से ज्यादा हो जाती है या 5 करोड़ से ज्यादा होती है तो अदर इनकम पे भी सरचार्ज जो है वो आपका 25, 37 नहीं लगेगा। अगर इन तीन इनकम की वजह से आपकी अदर इनकम है वो ज्यादा होती है तो। मैंने एग्जाम्पल दे रखे है, आप देखोगे तो एग्जाम्पल नंबर 1 2 3, 1 2 3 ये अपन ने किया तो 1 2 4 5 है, उसमें आपको ये चीजें समझ में आएगी, ठीक है। चलो, so this is the one amendment in the tax rate. अब हम चालू कर रहे हैं एक बड़ी ही interesting section that is 115 BAC। और 115 BAC में मैं आपको सिखाऊंगा कि भैया इस बार इंडिविजुअल HUF के लिए 6-6 स्लैब रेट आई है, 5%, 10, 15, 20, 25, 30। आपने देखा था वो जब बजट आया तो बड़ा खुश हुए थे आपके 15 लाख तक है, हमको स्लैब रेट का बेनिफिट मिलेगा। तो वो कैसे मिलेगा, क्या मिलेगा, वो सब चीजें मैं आपको बताने वाला हूं 115 BAC में। Yes people, so now we are going to start with one very interesting section, that is section 115 BAC. और ये जो सेक्शन है वो इसी साल से आई है और ये सेक्शन लगेगी tax rate for the individual and HUF। अब एक बात बता दूं, ये जो सेक्शन को ऐड किया गया that is finance act 2020 से ऐड किया गया and this is with effect from assessment year 21-22 से ये सेक्शन लगेगी। असेसमेंट ईयर 21-22 मतलब अपना वाला प्रीवियस ईयर, मैं बोल देता हूं प्रीवियस ईयर आपका 2021 के लिए ये सेक्शन एप्लीकेबल है और इसी साल से ये सेक्शन आई है। That is the tax on income of individual and HUF, section का नंबर है 115 BAC। अब एक बात बताओ मुझे, मुझे एक बात बताओ, इंडिविजुअल HUF के लिए टैक्स रेट क्या रहती है? तो आप बोलोगे इंडिविजुअल HUF के लिए अगर मैं जनरल टैक्स रेट की बात करूं तो जनरल टैक्स रेट रहती है अप टू 2,50,000 तक कोई टैक्स नहीं लगेगा। 2,50,000 से लेके 5 लाख तक की इनकम पे 5% लगेगा, 5 लाख टू 10 लाख 20% लगेगा और मोर देन 10 लाख 30% लगेगा। अगर कोई सीनियर सिटीजन है, सीनियर सिटीजन का मतलब रेजिडेंट इंडिविजुअल जिसका एज 60 या उससे ज्यादा हो गया है in previous year, that is called senior citizen, उसके लिए टैक्स रेट है वो अप टू 3 लाख तक कोई टैक्स नहीं लगेगा, 3 लाख टू 5 लाख तक 5%, 5 लाख टू 10 लाख तक 20%, मोर देन 10 लाख 30%। और in case of the super senior citizen, super senior citizen में रेजिडेंट इंडिविजुअल जिसका एज जो है वो 80 ईयर्स या उससे ज्यादा है इन the previous year, तो उसके लिए अप टू 5 लाख तक का बेसिक एग्जेम्पशन रहेगा। और 5 लाख से लेके और 10 लाख तक 20% और मोर देन 10 लाख इनकम पे 30% की रेट से टैक्स लगेगा। अब एक चीज समझना, इस साल से that is from previous year 2021 and assessment year 21-22 आपको एक सेक्शन दी गई है 115 BAC करके, और ये सेक्शन बोलती है कि भैया अगर कोई भी इंडिविजुअल एंड HUF, पहली चीज this section is applicable to the individual and HUF।
अब क्वेश्चन ये आता है कि सर इंडिविजुअल एचयूएफ के लिए आप ये सेक्शन पढ़ा रहे हो, बट इंडिविजुअल एचयूएफ कौन सा, रेजिडेंट वाला या नॉन रेजिडेंट या दोनों चलेगा? राइट आंसर is दोनों चलेगा। मींस यहां पे सिर्फ इंडिविजुअल एचयूएफ लिखा हुआ, इसका मतलब वो रेजिडेंट इंडिविजुअल है या नॉन रेजिडेंट है, वो चाहे तो इस सेक्शन का बेनिफिट ले सकते हैं। अब ये सेक्शन क्या बोलती है? ये सेक्शन आपको लंबी चौड़ी स्लैब रेट देती है और आपको टोटल अप्रोक्स सिक्स स्लैब रेट देती है, सिक्स रेट देती है। जैसे अपने नॉर्मल में तो क्या है five percent, twenty percent, thirty percent, यहां पे आपका five, ten, fifteen, twenty, twenty five, thirty इतनी सारे स्लैब रेट रहेंगे। तो कैसे? ये सेक्शन बोलती है कि अगर इंडिविजुअल एचयूएफ चाहे तो उनका जो टैक्स रेट रहेगा वो ऐसे रहेगा कि अप टू 2,50,000 जो है उस पर कोई टैक्स नहीं लगेगा, that is called basic exemption. उसके बाद मोर देन 2,50,000 जो है उससे लेके और 5 लाख तक का जो भी इनकम रहेगा उस पे 5% की रेट से टैक्स लगेगा। उसके बाद मोर देन 5 लाख, 5 लाख से लेके और अप टू 7,50,000 तक का जो भी इनकम रहेगा, that is 5 lakh से ज्यादा और 7,50,000 तक जो भी इनकम रहेगा उस पे 10% की रेट से टैक्स लगेगा। उसके बाद 7,50,000 से ज्यादा और 10 लाख तक का जो इनकम रहेगा उस पे टैक्स लगेगा 15% से। मोर देन 10 लाख, 10 लाख से ज्यादा और अप टू आपका 12,50,000 तक का जो इनकम रहेगा उस पे आपका 20% की रेट से टैक्स लगेगा। और 12,50,000 से लेके और आपका 15 लाख तक का जो इनकम रहेगा उस पे आपको 25% की रेट से टैक्स लगेगा और 15 लाख से ज्यादा जितना भी इनकम रहेगा उस पे 30% की रेट से टैक्स लगेगा। तो देखो मैंने क्या बोला, अप टू 2,50,000 तक की इनकम पे कोई टैक्स नहीं लगेगा। 250 से 5 लाख 5%, 5 लाख टू 7,50,000 10%, 750 टू 10 लाख 15%, 10 टू 12 15 जो है that is 20%, 1250 से लेके और 15 लाख तक आपका 25% एंड आपका 15 लाख से जितना भी ज्यादा रहेगा उस पर 30% की रेट से टैक्स लगेगा। मींस आपको इतने सारे स्लैब मिलेंगे। कैसे याद करना, बड़ा सिंपल है, आप 5-5% टैक्स रेट बढ़ाते जाओ और ढाई ढाई लाख रुपया इनकम बढ़ाते जाओ। यहां पे आप ढाई ढाई लाख रुपया इनकम बढ़ाते जाओ तो देखो two lakh fifty thousand, two fifty to five, five to seven fifty, seven fifty to ten, ten to twelve fifty and twelve fifty to fifteen. Means two lakh fifty fifty thousand income बढ़ाते जाओ और फाइव फाइव परसेंट आप टैक्स रेट बढ़ाते जाओ। अब एक चीज समझना आप लोग, सर आप बोल रहे हो कि ये सेक्शन बोलती है कि अगर इंडिविजुअल और एचयूएफ चाहे तो ये सेक्शन का बेनिफिट ले सकते हैं 115 बीएसी का, और इस सेक्शन के हिसाब से आपका जो स्लैब रेट रहेगा वो ये वाला स्लैब रेट रहेगा।
सर अगर कोई सीनियर सिटीजन है, इंडिविजुअल है, बट कोई सीनियर सिटीजन है जिसका एज 60 प्लस हो चुका है या 80 प्लस हो चुका है, कोई सुपर सीनियर सिटीजन है, तो क्या उनके लिए भी यही वाला स्लैब रेट रहेगा अगर ये सेक्शन लेते हैं तो, या उनके लिए फिर वो 3 लाख और 5 लाख का बेसिक एग्जेम्पशन हो जाएगा? राइट आंसर is यही रहेगा। भले वो सीनियर सिटीजन है, if any person is a senior citizen then also यहां पे आपको बेसिक एग्जेम्पशन 250 का ही मिलेगा, आपको 3 लाख या 5 का बेनिफिट नहीं मिलेगा अगर आप ये सेक्शन ले लेते हो तो। अगर आप सेक्शन ये लेते हो तो आपको यही वाला टैक्स रेट लगेगा in case of the senior citizen as well as the super senior citizen. अब एक चीज समझना आप लोग, सर चलो हम तो चाहेंगे ये स्लैब रेट का बेनिफिट लेना, क्योंकि नॉर्मल वाला जो है, नॉर्मल वाला जो है उसमें क्या होता है, अप टू 2,50,000 तक टैक्स नहीं लगता, 250 से 5 लाख 5%, उसके बाद सीधा 20 होता है और 10 लाख से ऊपर सीधा 30 लगता है। इसमें तो बढ़िया है, 15 लाख तक तो आपको 15 के बाद 30 लगेगा। तो सर ये तो हमारे लिए बेनिफिशियल वाली बात कर दी आपने, क्योंकि यहाँ पे हमको बेनिफिट दिया है कितने सारे छोटे छोटे स्लैब से, मजा आ जाएगा। लेकिन गाइज अगर आपको ये बेनिफिट लेना है तो आपको कुछ ना कुछ अपने आप को मतलब लाइक कुछ ना कुछ चीजें सरेंडर करनी रहेगी। मीन्स कुछ बेनिफिट जो है वो कुछ बेनिफिट का आपको बलिदान देना पड़ेगा, और जब आप बलिदान दोगे कुछ बेनिफिट्स का तभी आप ये सेक्शन ले सकते हो। लेकिन आप मुझे बोलोगे किन किन चीजों का बलिदान देना पड़ेगा, तो यहां पे मैं आपको सिखाने वाला हूं कंडीशंस कि अगर आपको 115 BAC का बेनिफिट लेना है तो किसी किसी चीजों का बलिदान देना पड़ेगा, और ये बलिदान किन किन चीजों का देना है समझना। सबसे पहले बलिदान यह है कि आप लोग 10-5 का एग्जेम्पशन नहीं ले सकते। जो सेक्शन 10-5 होती है वो 10-5 का एग्जेम्पशन नहीं ले सकते। अब आप बोलोगे 10-5 क्या होता है? सैलरी हेड में आपको पता रहेगा एक होता है लीव ट्रेवल कंसेशन, जिसको अपन एलटीसी बोलते हैं, कि लीव ट्रेवल कंसेशन है वो एम्प्लॉय 4 साल के ब्लॉक में 2 साल तक लीव ट्रेवल कंसेशन का बेनिफिट एग्जेम्पशन ले सकता है। ये आप नहीं ले पाओगे अगर आप इस सेक्शन का बेनिफिट लेते हो तो आपको एलटीसी का बेनिफिट है वो छोड़ना पड़ेगा। मींस लीव ट्रेवल कंसेशन की आप एग्जेम्पशन नहीं ले सकते। उसके बाद सेक्शन 10-13 ए जो होता है, 10-13 ए क्या होता है, एक सैलरी एम्प्लॉय जो होता है वो एचआरए का बेनिफिट लेता है। एक सैलरी एम्प्लॉय है वो एचआरए का बेनिफिट लेता है, तो आप एचआरए का बेनिफिट भी नहीं ले पाओगे अगर आप ये सेक्शन लेते हो तो एलटीसी भी छोड़ना पड़ेगा और एचआरए का बेनिफिट भी छोड़ना पड़ेगा एग्जेम्पशन का। जो एग्जेम्पशन मिलती है, अब एग्जेम्पशन कितनी मिलती है, अगर मैं एलटीसी की बात करूं लीव ट्रेवल कंसेशन की, तो थोड़ा बहुत अगर थोड़ा बहुत इंटरमीडिएट याद रहेगा तो आपको ध्यान रहेगा उसमें ऐसा था कि आप ट्रेवल किससे करते हो, अगर फ्लाइट से कर रहे हो अदर मोड से कर रहे हो। फ्लाइट से कर रहे हो तो एक्चुअल एक्सपेंडिचर और इकोनॉमिक क्लास का फेयर which ever is lower का एग्जेम्पशन मिलता था।
और अगर आप अदर मोड से कर रहे हो तो देखना पड़ेगा कि जहां जा रहे हो वहां रेलवे फैसिलिटी अवेलेबल है या नहीं। अगर रेलवे फैसिलिटी अवेलेबल है तो रेलवे का फर्स्ट क्लास का एसी फेयर और actual expenditure whichever is lower. Railway facility available नहीं है तो देखना पड़ेगा रिकॉग्नाइज्ड ट्रांसपोर्ट फैसिलिटी अवेलेबल है या नहीं, वो ऐसा सब था करके, ठीक है। और उसमें पता है आपको ऐसा था कि आप दो ही बच्चों का बेनिफिट ले सकते हो एग्जेम्पशन का, और दो बच्चों में ऐसा था कि अगर पहली बार एक बच्चा हुआ, दूसरी बार दो बच्चे हुए, मतलब पहली बार सिंगल बच्चा हुआ, दूसरी बार दो बच्चे हुए, टोटल तीन हो गए तो तीनों का एग्जेम्पशन मिल जाता था। और अगर पहली बार ही दो हो गए तो तुमको पता चल गया ना, रुक जाओ ना, हम दो हमारे दो करके, ठीक है। बट अगर तो भी आप बच्चे कर लेते हो तो उसके बाद में क्या होगा कि भाई अगर तीन बच्चे हो गए तो आपको बेनिफिट है वो दो ही बच्चों का मिलेगा, ऐसा आपको पड़ा होगा इन द इंटरमीडिएट। तो टेन फाइव का एग्जेम्पशन का बेनिफिट आप नहीं ले सकते, as well as the ten thirteen A का बेनिफिट भी आप नहीं ले सकते। Ten thirteen A that is H R A का बेनिफिट मिलता है। एच आर ए आपको याद है वो एग्जेम्पशन हम लेते थे कितना, फोर्टी परसेंट और फिफ्टी परसेंट ऑफ सैलरी। दूसरा क्या था, rent paid minus ten percent of salary और actual amount received whichever is lower का टेन थर्टीन ए का एग्जेम्पशन लेते थे, आप वो एग्जेम्पशन का बेनिफिट भी नहीं ले पाओगे। उसके बाद लॉ मेकर्स बोलते हैं आप जो सेक्शन टेन फोर्टीन में कुछ आपको अलाउंसेज एग्जेम्प्ट होते हैं, टेन फोर्टीन में कुछ अलाउंसेज एग्जेम्प्ट होते हैं, वो अलाउंसेज जो एग्जेम्प्ट होते हैं उसका भी आप बेनिफिट नहीं ले पाओगे। मीन्स जो अलाउंसेज एग्जेम्प्ट होते हैं जैसे चिल्ड्रन हॉस्टल अलाउंस करके, चिल्ड्रन एजुकेशन अलाउंस याद आया आपको, uniform allowance, conveyance allowance, transport allowance, ठीक है, ट्रैवलिंग ऑन टूर अलाउंसेस, बहुत सारे अलाउंसेस मिलते हैं, वो अलाउंसेस का आप बेनिफिट नहीं ले सकते। लेकिन गाइस यहाँ पे चार एक्सेप्शन उन्होंने दिए हैं, उन्होंने चार एक्सेप्शन दिए हैं कि ये चार एक्सेप्शनल केसेज है जिनका बेनिफिट आप ले सकते हो अलाउंसेस का, even you are claiming the benefit of section one one five B A C. आप वन वन फाइव बी ए सी ले रहे हो तो भी आप ये चार अलाउंसेस ऐसे हैं जिसका आप बेनिफिट ले सकते हो। तो क्वेश्चन आता है सर कौन-कौन से ऐसे वो चार अलाउंसेस है जिसका हम बेनिफिट ले सकते हैं even we are claiming the benefit of section one one five B A C. तो पहला that is the transport allowance. अगर आपका ट्रांसपोर्ट अलाउंस है वो ट्रांसपोर्ट अलाउंस का एग्जेम्पशन आप ले सकते हो अगर आप वन वन फाइव बी ए सी ले रहे हो तो भी। और ट्रांसपोर्ट अलाउंस का एग्जेम्पशन अब किसको मिलता है, सिर्फ दिव्यांग एम्प्लॉय को। अगर कोई भी हैंडीकैप्ड एम्प्लॉय है, दिव्यांग एम्प्लॉय है, वो दिव्यांग एम्प्लॉय को ट्रांसपोर्ट अलाउंस का बेनिफिट मिलता है, उसका एग्जेम्पशन का बेनिफिट मिलता है, तो ट्रांसपोर्ट अलाउंस का एग्जेम्पशन आप ले सकते हो, आप ले सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है करके, ठीक है। Even you are claiming the one one five B A C का बेनिफिट। एक और चीज समझना, जो तुम्हारा कन्वेंस अलाउंस होता है करके, ठीक है, जो कन्वेंस अलाउंस होता है वो कन्वेंस अलाउंस का बेनिफिट भी आप ले सकते हो, जो कन्वेंस अलाउंस है वो कन्वेंस अलाउंस का बेनिफिट भी ले सकते हो। और एक और होता है that is a travel on tour allowance.
एक और होता है ट्रेवल ऑन टूर अलाउंस और एक होता है डेली अलाउंस। गाइज ये चार अलाउंस ऐसे हैं जिसका आप बेनिफिट ले सकते हो एग्जेम्पशन का, इवन आप 115 बीएसी क्लेम कर रहे हो। तो मैंने क्या बोला, सब लोग मेरी तरफ देखो, ठीक है। बड़ी इंटरेस्टिंग सेक्शन इसी साल से आई है, याद रखनी पड़ेगी, एग्जाम में क्वेश्चन बन सकता है। आईसीएआई ने तो नया मटेरियल इशू किया, एक भी एग्जाम्पल नहीं दिया। जितने अमेंडमेंट है एक अमेंडमेंट से रिलेटेड उन्होंने एग्जाम्पल नहीं दिया। एक इक्वलाइजेशन लेवी में एक जरूर छोटा सा एग्जाम्पल बनाया है, बट आईसीएआई के न्यू मटेरियल में there is not a single example on the amendment. एक सिंगल एग्जाम्पल नहीं दिया अमेंडमेंट पे, सीधा पेपर में ही पूछते हैं, कम से कम कुछ एग्जाम्पल तो दे दिया करो बच्चों को बेचारों को। चलो तो हम बनाएंगे, don't worry. देखो तो मैंने क्या बोला, इधर देखो, tax on income of individual and HUF. हम बोल रहे हैं इंडिविजुअल एचयूएफ पे ये टैक्स रेट लगेगा, मींस ये जो टैक्स रेट है ये टैक्स रेट लगेगा। लेकिन ये टैक्स रेट लगेगा तो ये टैक्स रेट का बेनिफिट लेने के लिए आपको कुछ बलिदान देना पड़ेगा, कुछ आहुति देनी पड़ेगी अपने आप को, कुछ ना कुछ चीजें सरेंडर करनी पड़ेगी, कुछ कुर्बानी देनी पड़ेगी। और वो कुर्बानी किस किस की देनी है, आप टेन फाइव का एग्जेम्पशन नहीं ले सकते, टेन थर्टीन ए का एग्जेम्पशन नहीं ले सकते, टेन फोर्टीन का एग्जेम्पशन आप नहीं ले सकते अलाउंसेस का। लेकिन यहां पे कुछ एक्सेप्शन है। कुछ एक्सेप्शंस क्या है कि आप ट्रांसपोर्ट अलाउंस है वो ले सकते हो। ट्रांसपोर्ट अलाउंस ये दिव्यांग एम्प्लॉय को मिलता है, ये इसका एग्जेम्पशन आप ले सकते हो। कन्वेंस अलाउंस का एग्जेम्पशन ले सकते हो। कन्वेंस अलाउंस में क्या होता है, जितना एक्चुअल खर्चा करते हो उतना एग्जेम्प्ट हो जाता है, जितना अलाउंस मिला, जितना एक्चुअल खर्चा किया उतना एग्जेम्प्ट मिल जाएगा, ये आप ले सकते हो। Travelling on tour allowance and daily allowance, इन दोनों में भी ऐसा ही होता है कि जितना आप एक्चुअल में खर्चा करते हो उतना आपका एग्जेम्प्ट हो जाता है। तो ये चार अलाउंसेस के आप एग्जेम्पशन ले सकते हो, even you are claiming the section 115 BAC का बेनिफिट। बट बाकी कोई भी अलाउंसेस है वो नहीं ले सकते। जैसे मान लो आपको दे रखा है कि कोई ऐसा allowance that is children hostel allowance, children education allowance, उसके जो बेनिफिट्स वगैरह, यूनिफॉर्म अलाउंस एंड ऑल, उसके जो बेनिफिट है वो आप नहीं ले सकते हो। You got my point और नॉट? अरे बोलो यस और नो। यस। अब एक और चीज समझना, ये लोग बोलते हैं कि आप सेक्शन 1017 का बेनिफिट भी नहीं ले सकते। अब ये 1017 जो होता है ये अलाउंसेस मिलते हैं एमपी एमएलए को। जो एमपी एमएलए जो होते हैं वो एमपी एमएलए को देखो, एमपी एमएलए का जो भी इनकम होता है वो टैक्सेबल होता है, सैलरी टैक्सेबल होता है, लेकिन उनको कुछ कॉन्स्टिट्यूएंसी अलाउंसेस मिलते हैं वो आपके एग्जेम्प्ट होते हैं, लेकिन वो एग्जेम्पशन का बेनिफिट नहीं ले पाएगा। अगर कोई एमपी एमएलए 115 बीएसी का बेनिफिट ले रहा है तो उसको 1017 का बेनिफिट है, वो 1017 का बेनिफिट आपको छोड़ना पड़ेगा। उसके बाद आप 1032 का बेनिफिट भी नहीं ले सकते, 1032 सेक्शन का बेनिफिट नहीं ले सकते। ये 1032 क्या होता है पता है क्या? माइनर चाइल्ड की इनकम जब पेरेंट्स में क्लब करते हैं, अगर आपको याद रहेगा कि माइनर चाइल्ड की इनकम जब पेरेंट्स में क्लब करते हैं तो पेरेंट्स को एक एग्जेम्पशन मिलती है पंद्रह सौ रुपए की, एक एग्जेम्पशन मिलती है फिफ्टीन हंड्रेड पर चाइल्ड, मैक्सिमम कितने भी चाइल्ड है चलेगा। तो जो यहाँ पे पेरेंट्स को जो माइनर की इनकम ऐड करते हो, माइनर की इनकम जब पेरेंट्स के हाथ में क्लब होती है तो एक टेन थर्टी टू की एग्जेम्पशन मिलती है पंद्रह सौ रुपया पर एनम। वो एग्जेम्पशन आप नहीं ले पाओगे अगर आप सेक्शन वन वन फाइव बीएसी का बेनिफिट लेना चाहते हो। तो देखो बड़ी कुर्बानियां आपको देनी पड़ रही है। उसके बाद लॉ मेकर्स बोलते हैं कि आप टेन डबल ए का बेनिफिट नहीं ले पाओगे। टेन डबल ए मीन्स आप एस ई जेड का जो है वो एस ई जेड का बेनिफिट आप नहीं ले पाओगे। एस ई जेड में इनकम जो है उसको डिडक्ट, डिडक्शन मिलता है। पहले पांच साल तक कितना मिलता है? पहले पांच साल तक वो हंड्रेड परसेंट, फिर फिफ्टी परसेंट, फिर आपका फिफ्टी परसेंट और S E Z reinvestment reserve में जितना डाला वो वाला करके, ठीक है, टेन डबल ए का। उसके बाद लॉ मेकर्स आपको ये बोलते हैं कि आप जो सेक्शन सिक्सटीन की जो डिडक्शन होते हैं, सेक्शन सिक्सटीन के डिडक्शन, सेक्शन सिक्सटीन सैलरी का होता है और सैलरी में आपको डिडक्शन मिलते हैं। और सेक्शन सिक्सटीन में डिडक्शन कौन-कौन से मिलते हैं? एक तो आपको जो मिलता है वो प्रोफेशनल टैक्स का डिडक्शन मिलता है। तो जो भी आपको प्रोफेशनल टैक्स का डिडक्शन मिलता है, प्रोफेशनल टैक्स पे करते हैं तो उसका सेक्शन सिक्सटीन में डिडक्शन मिलता है, वो आप नहीं ले पाओगे। उसके बाद में आपको पता है सैलरी में एक स्टैंडर्ड डिडक्शन मिलता है फिफ्टी थाउजेंड का, और वो स्टैंडर्ड डिडक्शन जो फिफ्टी थाउजेंड का है वो भी बेटा आप नहीं ले पाओगे। उसके बाद जो गवर्नमेंट एम्प्लॉय होते हैं उनको एक एंटरटेनमेंट अलाउंस का डिडक्शन मिलता है, वो एंटरटेनमेंट अलाउंस का डिडक्शन भी आप नहीं ले पाओगे। तो मैंने क्या बोला, देखो बेटा आप कौन-कौन से बेनिफिट छोड़ने पड़ेंगे, मींस कहां-कहां कुर्बानी देनी पड़ेगी। तो कुर्बानी टेन फाइव का एग्जेम्पशन नहीं ले सकते, टेन थर्टीन ए का नहीं ले सकते, टेन फोर्टीन का नहीं ले सकते, टेन सेवनटीन का नहीं ले सकते, टेन थर्टी टू का नहीं ले सकते, टेन डबल ए का बेनिफिट नहीं ले सकते, और सेक्शन सिक्सटीन के जो डिडक्शन होते हैं प्रोफेशनल टैक्स का standard deduction fifty thousand and entertainment allowance, इसका बेनिफिट आप नहीं ले पाओगे अगर आप सेक्शन वन वन फाइव BAC लेते हो। तो अब एक और चीज समझना, लॉ मेकर्स बोलते हैं कि आपका जो सेक्शन ट्वेंटी फोर में इंटरेस्ट का डिडक्शन मिलता है वो इंटरेस्ट का डिडक्शन आप नहीं ले पाओगे एसओपी के केस में। आपको पता है जो सेल्फ ऑक्यूपाइड प्रॉपर्टी होती है, देखो एलओपी डीएलओपी है तो उसका इंटरेस्ट का डिडक्शन आप ले सकते हो, कोई दिक्कत नहीं। मैंने क्या बोला, एलओपी डीएलओपी है तो उसका आप इंटरेस्ट का डिडक्शन ले सकते हो, कोई दिक्कत नहीं। बट एसओपी के केस में जो इंटरेस्ट मिलता है, आपको पता है एसओपी के केस में आपको इंटरेस्ट का डिडक्शन कितना मिलता है, मैक्सिमम थर्टी थाउजेंड और टू लाख हाउस प्रॉपर्टी में, वो बेनिफिट आप नहीं ले पाओगे। एसओपी में जो सेक्शन ट्वेंटी फोर में इंटरेस्ट का डिडक्शन मिलता है वो आप नहीं ले पाओगे। You got my point और not? Yes. अब एक और चीज समझना, यहां पे एक और बेनिफिट आपको छोड़ना पड़ेगा, और वो बेनिफिट ये छोड़ना पड़ेगा कि अगर आपका हाउस प्रॉपर्टी का कोई लॉसेज है, हाउस प्रॉपर्टी का कोई लॉस हो सकता है, और वो लॉस कौन सा होगा, डीएलओपी एलओपी का होगा। भैया जो लॉस है वो एलओपी डीएलओपी का होगा, क्योंकि एसओपी में तो होगा ही नहीं, क्योंकि इंटरेस्ट अलाउ ही नहीं है। जो भी हाउस प्रॉपर्टी का लॉस है, जो भी डीएलओपी का या फिर एलओपी का, वो आप अदर हेड से सेट ऑफ नहीं कर पाओगे। Means set off against other head not allowed. Means किसी और हेड से आप सेट ऑफ नहीं कर सकते। नॉर्मली क्या होता है, हाउस प्रॉपर्टी का 2 लाख रुपए तक का लॉस आप किसी और हेड से सेट ऑफ कर सकते हो, बट गाइस अगर आप ये सेक्शन लेते हो तो आपका हाउस प्रॉपर्टी में जो डीएलओपी या एलओपी का जो लॉस है, DLOP means deem to be let out property और एलओपी मींस आपकी let out property, जो डीएलओपी एलओपी का जो लॉस है वो आप किसी और हेड से सेट ऑफ नहीं कर सकते, एक रुपया भी नहीं कर सकते। अगर आप ये सेक्शन नहीं लेते हो तो, तो आप कर सकते हो, अदरवाइज अगर आप ये सेक्शन लेते हो तो आप नहीं कर पाओगे, किसी और हेड से सीधा उसको कैरी फॉरवर्ड ही करना पड़ेगा। आपको क्या करना पड़ेगा, उसको कैरी फॉरवर्ड है वो कैरी फॉरवर्ड करना पड़ेगा। अब एक और बात समझना, आप लोग बेटा एडिशनल डेप्रीशिएशन भी नहीं ले सकते। एडिशनल डेप्रीशिएशन होता है सेक्शन 32(1)(2A वाला, तो आप जो है वो एडिशनल डेप्रीशिएशन का बेनिफिट नहीं ले सकते। एज वेल एज द आप जो है वो सेक्शन 32 एडी का बेनिफिट भी नहीं ले सकते। 32 एडी इन्वेस्टमेंट अलाउंस होता है, लेकिन आजकल तो इन्वेस्टमेंट अलाउंस है नहीं करके, ठीक है, इस साल से इन्वेस्टमेंट अलाउंस नहीं मिलता, बट उन्होंने ऐसे ही डाला है, 32 एडी का बेनिफिट नहीं ले पाओगे। एज वेल एज द जो 33 ए बी और ए बी ए है उसका भी आप बेनिफिट नहीं ले पाओगे। 33 A B is for tea coffee rubber development account में पैसा जमा करवाते हो तो डिडक्शन मिलता है आपका 40% ऑफ पीजीबीपी और invested amount whichever is lower, वो आप नहीं ले पाओगे। उसके बाद में लॉ मेकर्स बोलते हैं कि भैया आप जो है वो साइंटिफिक रिसर्च में, जो साइंटिफिक रिसर्च में जो अपन खर्चे करते हैं 35(1)(2 वाला डिडक्शन आप नहीं ले पाओगे। उसके बाद में आप टू ए वाला डिडक्शन नहीं ले पाओगे, उसके बाद आप 3 वाला डिडक्शन नहीं ले पाओगे, and thirty five two double A जो है ये डिडक्शन आप नहीं ले पाओगे। तो यहां पे आप कौन-कौन से डिडक्शन नहीं लेते समझने की कोशिश करना। एक तो आप लोग 35(1)(2, 35(1)(2A, 35(1)(3 and 35(2AA ये आप साइंटिफिक रिसर्च के डिडक्शन नहीं ले पाओगे। 35(1)(2 कौन सा होता है कि अगर आप research association institute college university को साइंटिफिक रिसर्च के लिए डोनेशन देते हो तो 35(1)(2 में मिलेगा। अगर सोशल स्टेटिस्टिकल के लिए देते हो तो 35(1)(3 में मिलेगा, तो ये नहीं मिलेगा। एज वेल एज अगर किसी इंडियन कंपनी को जो रिसर्च एंड डेवलपमेंट में एंगेज्ड है उसको साइंटिफिक रिसर्च के लिए देते हो तो 35(2A में मिलेगा, वो भी नहीं मिलेगा। एंड आईआईटी नेशनल लेबोरेटरी को देते हो तो 35(2AA में मिलेगा, वो भी आपको डिडक्शन नहीं मिलेगा।
तो आप 35 1 2, 35 1 2 A, 35 1 3, 35 2 double A आप क्लेम नहीं कर सकते। आप मुझे अब बोलोगे कि सर यहाँ 35 2 ए बी क्यों नहीं बोला? टू ए बी जो है, एक बात बताओ, 35 टू ए बी सिर्फ कंपनी को मिलता है और यहाँ अपन बात कर रहे हैं इंडिविजुअल एच यू एफ की, तो यहाँ पे वो आने का सवाल ही नहीं है करके, ठीक है। तो 35 टू डबल ए नहीं ले सकते। अब एक चीज समझना, आप 35 एडी का डिडक्शन भी नहीं ले पाओगे। 35 AD is a specified business. Cold chain facility, warehousing facility for agriculture produce, hotel होना चाहिए 2 स्टार और अबव, हॉस्पिटल होना चाहिए 100 बेड और मोर, वो वाले डिडक्शन है वो आप नहीं ले पाओगे। उसके बाद में जो आप सेक्शन 35 सी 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 जो होता है वो भी आप नहीं ले पाओगे। अब 35 सी सी कौन सा होता है? C C C is agriculture extension project. जो एग्रीकल्चर एक्सटेंशन प्रोजेक्ट है उसका डिडक्शन आप नहीं ले पाओगे। अब आप मुझे बोलोगे कि सर यहाँ 35 सी सी डी का जिक्र क्यों नहीं हुआ है? क्योंकि आप सेक्शन 115, 115 बी डबल ए देखोगे या 115 बी ए बी देखोगे तो वहां 35 सी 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 के साथ 35 सी सी डी भी होता है। एक बात बताऊं, 35 सी सी डी जो पीजीबीपी का सेक्शन है वो सिर्फ कंपनी को मिलता है, और यहां पे तो बात हो रही है इंडिविजुअल और एच यू एफ की। यहां पे तो जो बात हो रही है वो इंडिविजुअल और एच यू एफ की बात हो रही है। तो भैया यहां जब इंडिविजुअल एच यू एफ की बात हो रही है तो ऑब्वियसली 35 सी सी डी का सवाल ही नहीं आना चाहिए, ठीक है। अब एक बात समझना, ये लोग बोलते हैं कि आपको एक सेक्शन 57 में फैमिली पेंशन का डिडक्शन मिलता है। जो फैमिली पेंशन का डिडक्शन मिलता है, फैमिली पेंशन का डिडक्शन कितना मिलता है पता है? कि जो फैमिली पेंशन मिला उसका 1/3 या 15,000 per annum, whichever is lower है, उतने का आप डिडक्शन ले सकते हो। तो वो फैमिली पेंशन का डिडक्शन भी आपको नहीं मिलेगा। सेक्शन 57 में जो फैमिली पेंशन का डिडक्शन लेते हैं वो भी आपको नहीं मिलेगा। उसके बाद मैं बता दूं, any deduction under chapter 6A, बेटा 6A का कोई भी डिडक्शन आप नहीं ले सकते। 6A का आप कोई भी डिडक्शन ना नहीं ले सकते, ना तो 80C ले सकते हो, ना 80D ले सकते हो, ना 80G ले सकते हो। कोई भी डिडक्शन आप अंडर चैप्टर 6A का नहीं ले सकते, सिर्फ दो ले सकते हो, एक्सेप्ट दो। कौन कौन से? एक तो आप ले सकते हो eighty double J double A, eighty double J double A, और ये eighty double J double A होता है जो न्यू एम्प्लॉय आप रिक्रूट करते हो उनकी सैलरी का 30%, that is called eighty double J double A. या फिर आप ले सकते हो eighty C C D, eighty C C D subsection 2। अब ये eighty C C D subsection 2 क्या होता है कि जो आपका एम्प्लॉयर अगर एनपीएस में कंट्रीब्यूशन करता है, ये क्या होता है कि जो एम्प्लॉयर एनपीएस में कंट्रीब्यूशन करता है नेशनल पेंशन स्कीम में, तो उसका आपको डिडक्शन मिलता है 10% ऑफ सैलरी और एम्प्लॉयर ने जितना कंट्रीब्यूट किया whichever is lower. 10% of salary और एम्प्लॉयर ने जितना कंट्रीब्यूट किया which ever is lower का आपको डिडक्शन एटी सी सी डी 2 में मिलता है। तो ये दो डिडक्शन को छोड़ के अंडर चैप्टर 6A वाले आप कोई भी डिडक्शन नहीं ले सकते। अंडर चैप्टर 6A वाले आप कोई भी डिडक्शन नहीं ले सकते इन दो डिडक्शन को छोड़ के। क्या हम 80C ले सकते हैं? Answer is no.
एटी जी ले सकते हैं, आंसर is no. Eighty you ले सकते हैं, आंसर is no. आप मुझे बोलोगे कि यहां पे एटी जो आपका क्या बोलते हैं वो टीटीए होता है वो ले सकते हैं, आंसर is no. Eighty TT भी होता है वो ले सकते हैं, आंसर is no. मतलब कुल मिला के मैं बता दूं अंडर चैप्टर सिक्स ए का आप कोई भी डेप्री, कोई भी डिडक्शन नहीं ले सकते। अंडर चैप्टर सिक्स ए का कोई भी डिडक्शन आप नहीं ले सकते अगर आप ये सेक्शन लेते हो तो। तो देखो बेटा मैंने क्या बताया, समझने की कोशिश करना, all people just pay attention. एक सेक्शन है सेक्शन 115 BAC, वापस से देखेंगे। Tax on income of individual and HUF, individual HUF की इनकम पे टैक्स रेट क्या लगेगी, इस साल से ये सेक्शन है, प्रीवियस ईयर 2021 से, असेसमेंट ईयर 21-22 से। ये सेक्शन बोलती है इंडिविजुअल एचयूएफ के केस में अप टू 2.5 लाख कोई टैक्स नहीं लगेगा। ढाई से पांच, पांच परसेंट, पांच से साढ़े सात, दस परसेंट, साढ़े सात से दस, पंद्रह परसेंट, दस से साढ़े बारह, बीस परसेंट, साढ़े बारह से पंद्रह आपका पच्चीस परसेंट और पंद्रह लाख से ऊपर जितना भी रहेगा वो थर्टी परसेंट। लेकिन आपको बलिदान देना पड़ेगा, और वो बलिदान क्या-क्या चीजों का देना है। पहली चीज, आप जो भी लीव ट्रेवल कंसेशन का एग्जेम्पशन नहीं ले सकते, एचआरए का एग्जेम्पशन नहीं ले सकते, अलाउंसेस का एग्जेम्पशन नहीं ले सकते, बट आप जो ट्रांसपोर्ट अलाउंस है जिसको कम्यूटेशन अलाउंस भी बोलते हैं, ट्रांसपोर्ट अलाउंस को कम्यूटेशन अलाउंस भी बोलते हैं, ये आप ले सकते हैं। कन्वेंस अलाउंस का एग्जेम्पशन ले सकते हैं, ट्रेवल ऑन टूर अलाउंस का ले सकते हैं और डेली अलाउंस का ले सकते हैं। ये चार अलाउंस ऐसे हैं जिसका बेनिफिट एग्जेम्पशन आप ले सकते हैं। 1032 आप नहीं ले पाओगे। 1032 जो पेरेंट्स के हाथ में माइनर की इनकम ऐड होती है जिसपे 1500 लेस होता है वो नहीं मिलेगा। जो भी जो एमपी एमएलए होते हैं उनको एक अलाउंस का बेनिफिट मिलता है एग्जेम्पशन का, वो नहीं ले पाओगे। टेन डबल ए एस का एग्जेम्पशन का बेनिफिट आप नहीं ले सकते। सेक्शन 16 नहीं ले सकते। सेक्शन, सेक्शन 16 मींस आपको एक तो स्टैंडर्ड डिडक्शन 50,000 का मिलता है वो नहीं ले पाओगे। प्रोफेशनल टैक्स का डिडक्शन नहीं ले सकते, एंटरटेनमेंट अलाउंस नहीं ले सकते। सेक्शन 24 में जो एसओपी से रिलेटेड इंटरेस्ट है उसका बेनिफिट आप नहीं ले सकते। और एक और चीज समझना, यहां पे एसओपी से रिलेटेड बेनिफिट नहीं ले सकते, उसके साथ साथ में हाउस प्रॉपर्टी का जो लॉस है डीएलओपी एलओपी की वजह से, if there is a loss in house property due to the DLOP LOP, वो किसी और हेड से आप सेट ऑफ नहीं कर सकते, उसको आपको कैरी फॉरवर्ड ही करना पड़ेगा। एडिशनल डेप्रिसिएशन आप नहीं ले सकते। थर्टी टू एडी का डिडक्शन आप नहीं ले सकते, थर्टी थ्री ए बी ए बी ए नहीं ले सकते, thirty five one two scientific research वाले ये आप नहीं ले सकते, थर्टी फाइव एडी नहीं ले सकते, थर्टी फाइव ट्रिपल सी नहीं ले सकते, फिफ्टी सेवन में फैमिली पेंशन का डिडक्शन मिलता है वो नहीं ले सकते, और any deduction under chapter six A नहीं ले सकते, दो को छोड़ के। एक तो आप eighty double J double A ले सकते हो और दूसरा आपका एटी सी सी डी टू वाला है वो आप ले सकते हो। जो एटी सी सी डी टू वाला है वो एटी सी सी डी टू वाला आप ले सकते हो, बाकी आप कुछ भी नहीं ले सकते। अब एक और चीज समझना, इधर देखना, सब लोग इधर देखना।
लॉ मेकर्स बोलते हैं कि भैया ये डिडक्शन आप नहीं ले सकते, इधर आपका ध्यान होना चाहिए, सब लोगों का ध्यान इधर होना चाहिए, all people just pay attention, आपका सबका ध्यान इधर होना चाहिए। लॉ मेकर्स बोलते हैं कि भैया ये वाले जितने भी डिडक्शन है ये सब डिडक्शन का बेनिफिट आप नहीं ले सकते, इसका बेनिफिट आप नहीं ले सकते। अब एक चीज समझना, इसकी वजह से अगर तुम्हारा पुराना कोई लॉस है तो वो लॉस भी आप सेट ऑफ नहीं कर पाओगे, उसको इग्नोर करना पड़ेगा। मैंने क्या बोला समझना, मेरी तरफ देखना। जैसे मान लो मैं इस साल, मैं इंडिविजुअल हूं, मैं इस साल इस सेक्शन का बेनिफिट लेता हूं और मेरा पुराना कुछ ब्रॉड फॉरवर्ड लॉसेज है और ब्रॉड फॉरवर्ड लॉसेज है, मेरा नाम मिस्टर बीबी और मेरे दो बिजनेसेस है करके, ठीक है, दो बिजनेसेस है। एक तो मेरा मान लो होटल का बिजनेस है जिसपे मैं 35 एडी का डिडक्शन लेता हूं, 35 एडी का, जो कि 3 स्टार होटल है, ठीक है, और एक मेरा क्लासेस का बिजनेस है। अब एक बात समझना, मेरा पुराना कुछ ब्रॉड फॉरवर्ड लॉसेज है वो मान लो 5 करोड़ है, मेरा पुराना ब्रॉड फॉरवर्ड लॉसेज है वो 5 करोड़ है। तो मैं बता दूं ये 5 करोड़ में से ये जो 5 करोड़ का लॉस है, इस 5 करोड़ में से 35 एडी वाला लॉस है मान लो 2 करोड़, और बेटा क्लासेस वाला कोई पुराना लॉस है 3 करोड़। तो अब एक बात समझना, पहली चीज तो मैं अगर इस साल 115 बीएसी ले लेता हूं, मैं इस साल 115 बीएसी लेता हूं, तो इसके हिसाब से मुझे 35 एडी का कोई डिडक्शन नहीं मिलेगा क्योंकि 35 एडी मना किया हुआ है। अब एक बात समझना, इनकी वजह से मेरा कोई पुराना लॉस है क्या? आंसर is yes, मेरा 35 एडी का पुराना लॉस पड़ा है कितना, 2 करोड़ का। ये 2 करोड़ के लॉस को मैं सेट ऑफ नहीं कर सकता, इसका सेट ऑफ जो है not allowed, मैं इसको सेट ऑफ अलाउड नहीं है, इसका कोई सेट ऑफ अलाउ नहीं है। मतलब ये बोल दूं कि ये वाला लॉस मेरा क्या हो जाएगा, लैप्स हो जाएगा। इसका सेट ऑफ अलाउ नहीं है, 2 करोड़ के लॉस का कोई सेट ऑफ अलाउ नहीं है, वो 2 करोड़ का लॉस लैप्स हो जाएगा। बट ये 3 करोड़ का लॉस है, इसको मैं सेट ऑफ कर सकता हूं। आंसर is yes, इसको मैं सेट ऑफ कर सकता हूं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो इन सिंपल वर्ड मैं आपको ये बता दूं, इन सिंपल वर्ड मैं आपको ये बता दूं कि इन सेक्शंस की वजह से कोई पुराना तुम्हारा लॉस है तो वो लॉस को आपको इग्नोर करना पड़ेगा। इन सेक्शन की वजह से पुराना तुम्हारा कोई लॉस है तो उस लॉस को इग्नोर करना पड़ेगा, ना तो आप उसको सेट ऑफ कर सकते हो और ना ही अब आप इसको कैरी फॉरवर्ड कर पाओगे आगे। मतलब इन सिंपल वर्ड आपका वो लॉस है वो क्या हो जाएगा, लैप्स हो जाएगा। क्या हो जाएगा, लैप्स हो जाएगा। You got my point और not? Yes. अब एक और चीज समझना आप लोग, इधर देखो, इधर देखो, इधर देखो, मेरी तरफ देखो, मेरी तरफ देखो, हाँ मेरी तरफ देखो, हाँ इधर देखना। अब अगर मान लो पुराना अनएब्जॉर्ब्ड डेप्रिसिएशन है, ये क्लेरिफाई किया सीबीडीटी ने अपने रूल्स के हिसाब से, इधर देखना, तुम्हारा पुराना कोई अनएब्जॉर्ब्ड डेप्रिसिएशन है, समझना हाँ, और अनएब्जॉर्ब्ड डेप्रिसिएशन है 10 लाख का पुराना, तो इसको तो आप सेट ऑफ कर सकते हो, यस कोई दिक्कत नहीं, इसको सेट ऑफ कर सकते हैं, समझना हाँ। लेकिन इस अनएब्जॉर्ब्ड डेप्रिसिएशन में 4 लाख का अनएब्जॉर्ब्ड डेप्रिसिएशन एडिशनल डेप्रिसिएशन वाला है, चार लाख का जो अनएब्जॉर्ब डेप्रिसिएशन वो एडिशनल डेप्रिसिएशन वाला है, ऐसा हो सकता है ना, पुराना डेप्रिसिएशन दस लाख पड़ा है जो अभी तक सेट ऑफ नहीं हुआ, उसमें चार लाख एडिशनल वाला है एंड छह लाख जो है वो आपको नॉर्मल वाला है, वो आपका नॉर्मल डेप्रिसिएशन वाला है। किसमें है? अनएब्जॉर्ब डेप्रिसिएशन में। अब एक चीज समझना, लॉ मेकर्स बोलते हैं कि अनएब्जॉर्ब डेप्रिसिएशन में जो तुम्हारा एडिशनल डेप्रिसिएशन वाला पार्ट है, ये इसको आप सेट ऑफ नहीं कर सकते, it is not allowed to be set off. इसको आप सेट ऑफ नहीं करोगे, मतलब इसको सेट ऑफ नहीं करोगे, क्योंकि बोला है ना कि एडिशनल डेप्रिसिएशन तो नहीं ले पाओगे आप, एडिशनल डेप्रिसिएशन का डिडक्शन नहीं मिलेगा। और पुराना अनएब्जॉर्ब डेप्रिसिएशन में जो एडिशनल डेप्रिसिएशन है, जो अनएब्जॉर्ब डेप्रिसिएशन में एडिशनल डेप्रिसिएशन है, उसको भी आपको छोड़ना पड़ेगा, वो आपका चला जाएगा। लेकिन एक बात समझना, सीबीडीटी यहां क्लेरिफाई करता है कि ये सेट ऑफ करने के लिए अलाउ तो नहीं होगा, but it will be added to the WDV of first April in which option under section 115 BAC claimed. मतलब जिस ईयर में आप ये 115 BAC ले रहे हो उस ईयर का जो फर्स्ट अप्रैल का जो भी ओपनिंग WDV रहेगा, जो भी फर्स्ट अप्रैल का ओपनिंग WDV रहेगा, उस ओपनिंग WDV में इसको क्या करना पड़ेगा, ऐड करना पड़ेगा। जैसे फॉर एन एग्जांपल, इस एग्जांपल से मैं बात करता हूं, इधर देखो आपका एडिशनल डेप्रिसिएशन वाला अनएब्जॉर्ब डेप्रिसिएशन में चार लाख है। तो पहली चीज तो मैं बता दूं, ये चार लाख अब आप आगे सेट ऑफ कैरी फॉरवर्ड नहीं कर सकते अगर आपने ये सेक्शन ले लिया तो। ये छह लाख कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं। और ये चार लाख है ना, यहां सीबीडीटी ने रूल्स बना के बोला कि ये चार लाख आपको ऐड करना पड़ेगा in the opening WDV, opening WDV में ऐड करना पड़ेगा जिस ईयर में आप 115 BAC लेते हो। इसका मतलब अब इस पे आपको नॉर्मल डेप्रिसिएशन है वो आपको अलाउ हो जाएगा और ये तुम्हारे WDV बढ़ा देगा, जिस पे आप नॉर्मल डेप्रिसिएशन है वो आप कंटिन्यू कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। You got my point और not? Yes. अब एक और चीज समझना आप लोग, सर आप बोल रहे हो कि इंडिविजुअल एचयूएफ को ये टैक्स रेट लगेगी, आपने यहां पे ये टैक्स रेट बताई, but sir what about the other special rates of income? जो भी स्पेशल रेट्स ऑफ इनकम रहेगी उस पे टैक्स रेट क्या रहेगी? मतलब स्पेशल रेट्स ऑफ इनकम जो होती है, special rates of income, special rates of income का मतलब कौन सा होता है? जैसे मान लो LTCG 112 वाला या LTCG 112A वाला, उस पे 20% लगता है, इस पे 10% लगता है। STCG triple one A वाले पे आपका कितना लगता है? 15% लगता है। उसके बाद अगर मैं बात करूं विनिंग्स पे कितना लगता है तो 30% लगता है। तो सर इन सब इनकम पे कौन सी रेट से टैक्स लगेगा? वो स्पेशल रेट से ही लगेगा।
वो सब इनकम पे है वो आपको स्पेशल रेट से ही टैक्स लगेगा। तो कोई भी जो स्पेशल रेट्स की इनकम रहेगी उस पे आपको स्पेशल रेट से ही टैक्स लगेगा, कोई दिक्कत नहीं है। जो स्पेशल रेट्स की इनकम रहेगी उस पे स्पेशल रेट से ही टैक्स लगेगा। अब एक और चीज समझना, सर सरचार्ज क्या लगेगा? सर हमको ये बताओ, ये सेक्शन अगर लेते हैं तो हमारा सरचार्ज क्या रहेगा? क्योंकि अगर आपने सेक्शन 115 बी डबल ए और बी ए बी को ध्यान से देखा होगा तो वहां तो फिक्स सरचार्ज था 10%। वहां तो अगर कोई भी डोमेस्टिक कंपनी या डोमेस्टिक मैन्युफैक्चरिंग कंपनी 115 बी डबल ए या 115 बी ए बी लेती है तो सरचार्ज वहां फिक्स था 10%। सर यहां पे अगर ये सेक्शन लेते हैं 115 बी ए सी तो यहां सरचार्ज का रेट क्या रहेगा? यहां सरचार्ज का रेट आपका डिपेंड करेगा टोटल इनकम पे। अगर तुम्हारी टोटल इनकम 50 लाख से ज्यादा है, अप टू 1 करोड़ है, तो आपका सरचार्ज का रेट वही वाला आपका 10% रहेगा। More than 1 crore up to ten, up to 2 crore है तो आपका कितना रहेगा 15%। More than 2 crore up to आपका फाइव फाइव करोड़ है तो आपका 25%, और 5 करोड़ से ज्यादा आपका टोटल इनकम है तो 37%। जो सरचार्ज हमने सीखा है नॉर्मली वही सरचार्ज लगेगा। और हेल्थ एंड एजुकेशन सेस है वो आपका 4% की रेट से लग जाएगा। हेल्थ एंड एजुकेशन सेस आपका 4% से लग जाएगा। अब एक और चीज समझना, आप लोग इधर देखना मेरी तरफ, सर मेरी तरफ देखना, all people just pay attention. ये सेक्शन अगर आप लेते हो तो आपको एएमटी नहीं लगेगा। जो ऑल्टरनेट मिनिमम टैक्स है वो ऑल्टरनेट मिनिमम टैक्स आपको नहीं लगेगा। AMT is not applicable if you opt this particular section. तो आप 115 बीएसी ले लेते हो तो आपको एएमटी नहीं लगेगा। और एक चीज समझना, जब आपको ऑल्टरनेट मिनिमम टैक्स नहीं लग रहा, अब क्वेश्चन आपका ये आ सकता है कि पुराना सर एएमटी क्रेडिट पड़ा है उसका क्या करें। जो पुराना एएमटी क्रेडिट पड़ा है वो आपका लैप्स हो जाएगा, उसका कुछ भी नहीं हो सकता, क्योंकि जब एएमटी लग ही नहीं रहा है तो अब आप उसको कोई सेट ऑफ नहीं कर सकते। पुराना जो एएमटी क्रेडिट पड़ा है वो एएमटी क्रेडिट आपका क्या हो जाएगा, लैप्स हो जाएगा। तो मेरी तो एडवाइस आपसे यही रहेगी कि भैया आप एक काम करो, पहले आप चेक कर लो करके, ठीक है, कि आपका एएमटी क्रेडिट है, पहले उसको आप यूज कर लो, फिर ये सेक्शन ले लेना, ऐसी कौन सी जल्दबाजी है। और एक ये सेक्शन ऑप्शनल है, आपको लेना है तो लो, नहीं लो तो कोई बात नहीं। अब एक चीज समझना, all people just pay attention, हर साल रिटर्न फाइल करने से पहले आपको यह तय करना पड़ेगा आपको इस सेक्शन में जाना है स्पेशल वाली में, या फिर आपको नॉर्मल वाली सेक्शन में जाना है। जब आप नॉर्मल वाली सेक्शन में जाओगे तो वहां डिडक्शन एग्जेम्पशन के बेनिफिट ले पाओगे, लेकिन यहां अगर इस सेक्शन में जाओगे तो आपको यहां पे बलिदान देना पड़ेगा किसका, एग्जेम्पशन डिडक्शंस का। तो हर रिटर्न फाइलिंग की डेट से पहले आपको यह डिसाइड करना पड़ेगा कि हमको कौन सी सेक्शन में जाना है।
आप अगर ये डिसाइड करते हो हमको इसमें जाना है, आप इसमें जाओ। अब क्वेश्चन ये आता है क्या अगले साल चेंज कर सकते हैं? इस साल हम मान लो ये सेक्शन ले ली तो क्या हम अगले साल चेंज कर सकते हैं? आंसर is yes, आपकी मर्जी है, हर साल चेंज करो। हो सकता है इस साल आपने 115 बीएसी के हिसाब से रिटर्न फाइल किया, अगले साल आप नॉर्मल के हिसाब से कर लेना, उसके अगले साल ज्यादा फायदा होता है 115 बीएसी के तो आप 11 बीएसी के हिसाब से चले जाना, उसके अगले साल आपको नॉर्मल से जाना है तो आप नॉर्मल से जाना। लेकिन एक चीज समझना, अगर आपका बिजनेस का इनकम है, अगर आपका बिजनेस का इनकम है, if your income is from business and profession, PGBP का इनकम है, तो अगर आपने एक बार 115 बीएसी ले लिया तो आपको सबसीक्वेंट ईयर्स में भी 115 बीएसी लेना ही पड़ेगा। आपने एक बार अगर 115 बीएसी ले लिया तो आपको सबसीक्वेंट ईयर्स में भी आपको 115 बीएसी लेना पड़ेगा। मैंने क्या बोला? अगर आपने एक बार 115 बीएसी ले लिया तो आप सबसीक्वेंट ईयर में भी आप 115 बीएसी लोगे ही लोगे, लेना ही पड़ेगा करके, ठीक है। लेकिन एक बात समझना, अगर मान लो किसी ईयर में वायलेशन हो गया, आपने 115 बीएसी नहीं ले लिया और ये कंडीशन सेटिस्फाइड नहीं की, मान लो एडिशनल डेप्रिसिएशन एंड ऑल, अगले किसी साल में वायलेशन हो गया और आप 115 बीएसी से बाहर हो गए, तो फिर वापस आप 115 बीएसी में नहीं आ पाओगे। आप वापस 115 बीएसी नहीं ले सकते जब तक कि आपका बिजनेस है। कल उठ के अगर आपने बिजनेस ही बंद कर दिया और फिर आपकी अगर अदर सोर्सेज की इनकम है या सैलरी की इनकम है और बिजनेस आपने बंद कर दिया, तब आप 115 बीएसी में वापस आ सकते हो। तो मैंने क्या बोला, दो चीजें। पहली चीज तो ये कि अगर किसी का बिजनेस का इनकम नहीं है, उसके पास तो ऑप्शन है, वो चाहे 115 बीएसी में जाए चाहे नॉर्मल प्रोविजन से जा, जा, जाए। लेकिन अगर किसी का बिजनेस का इनकम है और आपने अगर 115 बीएसी ले लिया तो फिर आपको 115 बीएसी कंटिन्यू करना पड़ेगा। लेकिन किसी ईयर में अगर कंडीशन सेटिस्फाइड नहीं हुई और 115 बीएसी से बाहर निकल गए तो वापस आप 115 बीएसी में नहीं आ पाओगे जब तक आपकी बिजनेस की इनकम है। अगर फिर कभी किसी ईयर में बिजनेस की इनकम नहीं है, बिजनेस आपने बंद कर दिया, बिजनेस की इनकम नहीं है और आप 115 बीएसी में आना चाहते हो तो फिर आप 115 बीएसी में आ सकते हो। अब एक और चीज समझना, डाउट ये आता है कि सर इस बार हम एम्प्लॉय का सैलरी का टीडीएस कैसे काटे। ये बड़ी दिक्कत है क्योंकि सैलरी में टीडीएस कैसे काटे, हम जो टीडीएस है वो टीडीएस कैसे काटे सैलरी में, हमको कैसे पता चलेगा कि एम्प्लॉय का टीडीएस पुराने स्लैब रेट से काटे या इस स्लैब से काटे, इस सेक्शन से। तो इसमें बोला कि एम्प्लॉय डिक्लेरेशन देगा अपने एम्प्लॉयर को, एम्प्लॉय को ये डिक्लेरेशन देनी पड़ेगी कि मैं 115 बीएसी ले रहा हूं। अगर उसकी डिक्लेरेशन आई किसकी, एम्प्लॉय की, किसके पास में, एम्प्लॉयर के पास में, तो एम्प्लॉयर टीडीएस है वो ये वाले स्लैब से काटेगा, जो नया वाला स्लैब है 115 बीएसी वाला, इससे काटेगा। लेकिन अगर डिक्लेरेशन नहीं आई, डिक्लेरेशन दी नहीं है, तो कोई बात नहीं, आप जो नॉर्मल वाला जो स्लैब रहता है 5%, 20%, 30% वाला, 5, 20, 30% स्लैब रेट, आप उसके हिसाब से टीडीएस काटोगे।
लेकिन एक चीज समझना, आपने डिक्लेरेशन दिया था अपने एम्प्लॉयर को कि I am going to follow 115 BAC। Employ ने एम्प्लॉय ने डिक्लेरेशन दिया एम्प्लॉयर को कि I am going to follow 115 BAC, लेकिन जब रिटर्न फाइल करने की बात आई तब एम्प्लॉय को लगता है कि नहीं नहीं 115 बीएसी तो अच्छा नहीं। अब टीडीएस कट चुका है 115 बीएसी के हिसाब से, लेकिन एम्प्लॉय जब रिटर्न फाइल करता है उसको लगता है कि no 115 BAC is not beneficial for me, other provision is more beneficial. तो क्या वो वहाँ चेंज कर सकता है या नहीं? मतलब उसने जो डिक्लेरेशन दिया था अपने एम्प्लॉयर को वो 115 बीएसी का दिया था, डिक्लेरेशन 115 बीएसी का दिया था, लेकिन जब वो रिटर्न फाइल करने की बात आई, एक्चुअल रिटर्न फाइल कर रहा था, तब उसको लगता है कि नहीं नहीं 115 बीएसी के साथ हम नहीं जाते हैं, हम तो किसी नॉर्मल वाले प्रोविजन के साथ जाते हैं। तो क्या वो चेंज कर सकता है? आंसर is yes, कोई दिक्कत नहीं है। भले आपने डिक्लेरेशन 115 बीएसी की दी थी और आप नॉर्मल प्रोविजन से रिटर्न फाइल करेगा एम्प्लॉय, चलेगा, कोई दिक्कत नहीं। या फिर आपने डिक्लेरेशन दिया ही नहीं था तो उसने नॉर्मल प्रोविजन से टीडीएस काटा और अब आप 115 बीएसी ले रहे हो at the time of filing of return, no problem, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता है, चलेगा, is it okay, no problem. Now question is that कि अगर मान लो आप सेक्शन ये लेते हो 115 बीएसी तो भी आपको क्या 87 ए का रिबेट मिलेगा क्या? आंसर is yes, आप 87 ए का रिबेट ले सकते हो, बट 87 ए का rebate is applicable only if your net taxable income is up to 5 lakh. अगर आपका नेट टैक्सेबल इनकम 5 लाख तक है तो जो भी टैक्स लाइबिलिटी और 12,500 रहेगा, which ever is lower जो है उतने का आप बेनिफिट है वो रिबेट में ले सकते हो under section 87 A. You got my point और नॉट? अरे गाइस बोलो, you understood my point और not? Yes. चलो एक काम करो, आप अपनी बुक में आओ और आपकी बुक में देखो क्या लिखा हुआ है। सब लोग आओ, आप लोग अपनी बुक में आओ, आपके पास कॉम्पैक्ट रहेगा तो कॉम्पैक्ट में आओ, और मैंने आपको जो पढ़ाया मैं यहाँ से आपको बता रहा हूं, सब लोग ध्यान देना। हाँ देखो बेटा, सबसे पहली चीज, in case of individual and HUF following tax rate are applicable for assessment year 21-22। Tax rate अपने को पता है, 5-5% उधर बढ़ाते जाओ और 2.5 लाख रुपया इधर बढ़ाते जाओ। Above tax rate applicable only if the assessee satisfied the following condition. क्या क्या कंडीशन है? Assessee should not claim any benefit under section 10(5), 10(13A, 10(14, but other than those may be prescribed for this purpose. Or 10(17 or 10(32, 10 double A, 16, 24B in respect of SOP, 32(1)(2A, that is additional depreciation, 32 AD, 33 AB, 33 ABA, 35 1 2, 1 2A, 1 3, 35 2 double A, 35 AD, 35 triple C, 35 2A, or any deduction of provision of chapter 6A other than the provision of 80 CCD 2 and section 80 double J double A.
Notes, assessee not to be entitled to following exemption, ये वही वाली एग्जेम्पशन के बारे में है जो मैंने ऊपर सेक्शन पढ़ी बताई है आपको, उसी से रिलेटेड ये सब चीजें दे रखी है। लेकिन ये चार चीजों का बेनिफिट आप ले सकते हो अलाउंसेस में, कोई दिक्कत नहीं है करके। ट्रांसपोर्ट अलाउंस ले सकते हो जो कि दिव्यांग एम्प्लॉय के लिए मिलता है, या फिर कन्वेंस अलाउंस आप ले सकते हो करके, या फिर आपका any allowance to meet the cost of travel on tour allowance है वो आप ले सकते हो, या डेली अलाउंस है वो आप ले सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, उसका एग्जेम्पशन का बेनिफिट ले सकते हो। उसके बाद दूसरा कंडीशन, दूसरा कंडीशन ये है, समझना बेटा, further such individual or HUF opting for the aforesaid concessional rate of tax would also be not allowed to set off any loss or depreciation attributed to any of the deduction referred above. जो ऊपर डिडक्शन की बात की थी उससे रिलेटेड कोई लॉस है वो सेट ऑफ नहीं कर पाओगे, उसको आपको इग्नोर करना पड़ेगा। जैसा मैंने आपको अभी एग्जांपल लेके बताया था, मेरा एक होटल है और एक क्लास है, वो 2 करोड़ 3 करोड़ वाला। दूसरा, not allowed to set off any losses from income from house property against any other head. क्या बोला कि इनकम फ्रॉम हाउस प्रॉपर्टी का जो लॉस है वो किसी और हेड से आप सेट ऑफ नहीं कर पाओगे। हाउस प्रॉपर्टी में कौन सा लॉस आ सकता है? एलओपी, डीएलओपी, क्योंकि एसओपी का तो लॉस आएगा ही नहीं, क्योंकि एसओपी का इंटरेस्ट ही अलाउ नहीं है, ठीक है, और लॉस सिर्फ इंटरेस्ट की वजह से आ सकता है, तो डीएलओपी और एलओपी का कोई लॉस है वो और किसी हेड से सेट ऑफ नहीं कर पाओगे। तीसरा, depreciation under section 32 except additional depreciation under section 32(1)(2A would have to be claimed in such a manner as may be prescribed. तो यहाँ पे मैंने बोला कि भैया आपका जो डेप्रीशिएशन जो है वो एडिशनल डेप्रीशिएशन अब आपको नहीं मिलेगा, जो एडिशनल डेप्रीशिएशन है वो डेप्रीशिएशन एडिशनल आपको नहीं मिलेगा, नॉर्मल आपको मिलेगा, और एडिशनल डेप्रीशिएशन जो पुराना अनएब्जॉर्ब डेप्रीशिएशन में है उसको आपको ब्लॉक से ऐड करना पड़ेगा। तो एज मे बी प्रिस्क्राइब उन्होंने प्रिस्क्राइब किया है। And he shall not be allowed to claim any exemption or deduction for allowance or perquisite provided under any other law for the time being in force. तो इन्होंने बोला कि किसी और लॉ में भी अगर उसको कुछ अलाउंसेस, डिडक्शन, एग्जेम्पशन दे रखे हैं तो वो भी नहीं ले पाएगा। अब यहाँ पे पॉइंट नंबर 3 क्या बोलता है, where there is a depreciation allowance in respect of block of asset which has not been given full effect prior to the assessment year 21-22, corresponding adjustment shall be made to the opening WDV of such block of asset as on 1/4/2020 in the prescribed manner if the option 115 BAC is exercised in current year. ये वही वाली बात जो मैंने आपको बताई थी। मैंने आपको बोला था कि एक तो तुम्हारा पुराना जो एडिशनल डेप्रीशिएशन है उसको आप नहीं ले पाओगे, पुराना एडिशनल डेप्रीशिएशन अनएब्जॉर्ब डेप्रीशिएशन में वो नहीं ले पाओगे, और वो एडिशनल डेप्रीशिएशन है वो आपको ओपनिंग डब्ल्यूडीवी में क्या करना पड़ेगा, ऐड करना पड़ेगा उस ईयर की ओपनिंग डब्ल्यूडीवी जिस ईयर में पहली बार आप ये सेक्शन का बेनिफिट लेते हो। Next part, If subsequently the individual or HUF not satisfied any of the foregoing, uh, like foregoing conditions, The option of concessional rate shall become invalid and other provision of act shall apply. कोई अगर मान लो कंडीशन सेटिस्फाइड नहीं की तो आप इस प्रोविजन से बाहर आ जाओगे उस साल और आप फिर नॉर्मल प्रोविजन से गवर्न करोगे। Next part, an individual or HUF who does not have any business income would have an option to choose either the two tax regime each year depending upon their liability under each one of them. वो हर साल उनके पास ऑप्शन है, जो चाहे वो ऑप्शन में जा सकते हैं। Next part, in respect of individual HUF having the business income, अगर आपका बिजनेस इनकम है तो क्या होगा? The options once exercise cannot be withdraw, आप विड्रॉ नहीं कर सकते। But in such a case an option one exercise would be applicable for all subsequent assessment year and can be withdrawn only once for previous year. मतलब आप विड्रॉ कर सकते हो किसी ईयर में आप बाहर आए इससे, other than the year in which it is exercised, and thereafter the individual or HUF shall never be eligible to exercise option under this section except where such individual HUF cease to have any business income. आप एक बार अगर मान लो ये ले लेते हो तो हर साल लेना पड़ेगा, लेकिन एक बार अगर बाहर आ गए इससे आप, ठीक है, तो फिर आप कभी भी वापस ये ऑप्शन नहीं ले पाओगे जब तक कि आपकी बिजनेस की इनकम है। Next part, rebate under section 87A is available even if assessee opt section 115 BAC. Tax on special rates of income जो है वो स्पेशल रेट से ही टैक्सेबल होगी। सरचार्ज जो है वो आपको सरचार्ज लगेगा 10, 15, 25, 37, depends on your total income. Health and education cess 4% लगेगा। If assessee opt section 115 BAC, then alternate minimum tax is not applicable, means आप पे AMT नहीं लगेगा। Brought forward AMT credit cannot be set off against income under section 115 BAC. So if assessee has brought forward AMT credit, it can first exhaust the AMT credit and thereafter opt for section 115 BAC in the subsequent previous year. यहाँ CBDT ने क्या क्लेरिफाई किया, ये TDS को लेके इन्होंने क्लेरिफाई किया और देखो क्या देखा है, क्या दे रखा है। CBDT clarifies that an employee intending to opt for concessional rate under section 115 BAC may intimate to his employer for each previous year. Upon such intimation, the employer shall deduct TDS as per section 115 BAC. If such intimation is not made by employee, the employer shall deduct TDS as per normal tax rate only. If it is also clarified that the intimation so made to the deductor shall be only for the purpose of TDS during the previous year, it means cannot be modified during that year, means it is for the purpose of TDS only. However, at the time of filing of return, employee may take the different option, no problem at all. Further, in case of employee who has an income under the head PGBP, the intimation to the employer in this case for subsequent previous year must not deviate from the option under section 115 BAC of the Act once exercised in the previous year. भैया अगर मान लो एम्प्लॉय का PGBP का भी इनकम है तो उस केस में क्या हो गया कि आप 115 BAC एक बार ले लेते हो तो हर साल लेना पड़ेगा, तो अगले साल भी फिर आपका जो है वो रहेगा इंटीमेशन टू the employer, वो आपका सेम होना चाहिए। ठीक है, done. This is the completion of section 115 BAC. BAC से रिलेटेड एक क्वेश्चन है ये वाला, देखो।
मिस्टर देवम 32 इयर्स, ये वाला क्वेश्चन को आप रीड करो, मैं आपको तीन मिनट का टाइम देता हूं और इस क्वेश्चन को आप रीड करो और फिर मैं आपको ये क्वेश्चन करवाऊंगा कि भैया कैसे होता है। अगर आप 115 बीएसी लेते हो तो टैक्स रेट, टैक्स क्या आएगा और 115 बीएसी नहीं लेते हो तो टैक्स क्या आएगा। ठीक है, चलो आप इसको देखो एक बार।
यस पीपल, डन। आप लोगों ने देखा? यस सर, देखा हमने। चलो तो मैं बताता हूं। Mister Devam, 32 years old, a salary employee employed by BB Private Limited as a tax advisor. His income and tax incentive for the previous year 2021 are as follows. आपको डिटेल दे रखी है, मैं आपको बताऊंगा दो चीजें कि अगर नॉर्मल प्रोविजन से जाएगा तो क्या होगा और 115 बीएसी से जाएगा तो क्या होगा। तो देखो, बेसिक सैलरी है वो 40 लाख है, नॉर्मल प्रोविजन या 115 बीएसी दोनों में टैक्सेबल होने वाला है, इसमें कोई भी दिक्कत नहीं है। Next part, HRA house rent allowance जो है वो उसको 90,000 मिला, लेकिन उसमें से 60,000 है वो एग्जेम्प्ट है। तो देखो, अगर नॉर्मल प्रोविजन से जाएगा तो 60,000 का एग्जेम्पशन लेगा, मतलब मैं बता दूं 30,000 टैक्सेबल होगा, बट अगर 115 बीएसी से जाएगा तो पूरा 90,000 टैक्सेबल होगा। तो 115 बीएसी से जाएगा तो पूरा 90,000 टैक्सेबल होगा, और अगर मान लो आपका नॉर्मल प्रोविजन से जाएगा तो ओनली 30,000 है वही टैक्सेबल होगा। उसके बाद लीव ट्रेवल कंसेशन है जो 1,95,000 है, लेकिन इसमें से 1,80,000 है वो एग्जेम्प्ट है 10-5 में। तो देखो, अगर नॉर्मल प्रोविजन से जाएगा तो ओनली 15,000 है वो आपकी इनकम में जुड़ेगा, because आपको एग्जेम्पशन मिलेगा। बट अगर आप 115 बीएसी से जाओगे तो टोटल 195 है वो टैक्सेबल होगा। उसके बाद new pension scheme contribution that is NPS by the BB private limited 12% of basic salary 4,80,000, ठीक है। अब एक चीज समझना, ये 4,80,000 है, ये कंपनी ने, एम्प्लॉयर ने एनपीएस में पैसा डाला। तो जब भी एम्प्लॉयर आपके एनपीएस में पैसा डालता है तो पहले ये टैक्सेबल करना, ये सैलरी में आएगा, परक्विजिट माना जाएगा, it is taxable. ये टैक्सेबल होगा दोनों में, अगर आप 115 बीएसी देखोगे एज वेल एज नॉर्मल दोनों में जाएगा, लेकिन इसका डिडक्शन मिलेगा, ये एम्प्लॉयर का कंट्रीब्यूशन है, तो एम्प्लॉयर के कंट्रीब्यूशन का डिडक्शन है वो 80 CCD 2 में मिलता है। और मैं अगर 80 CCD 2 की बात करूं तो 80 CCD 2 में आपको कितना डिडक्शन मिलता है पता है? जितना एम्प्लॉयर का कंट्रीब्यूशन है और 10% of salary whichever is lower, जितना एम्प्लॉयर का कंट्रीब्यूशन और 10% of salary whichever is lower. तो पहले 4,80,000 पूरा टैक्सेबल कर दो और डिडक्शन आपको कितना मिलेगा, 10% of salary comes to the 40 lakh का आपका 10% कम्स टू the 4 lakh, तो आपका 4 लाख जो है उतने का डिडक्शन मिलेगा। 80 CCD 2 में डिडक्शन मिलेगा। अब एक बात समझना, आप नॉर्मल प्रोविजन से जाओगे तो भी आपको 4 लाख का डिडक्शन मिलेगा और आप 115 बीएसी से जाओगे तो भी आपको 4 लाख का डिडक्शन मिलेगा। क्योंकि मैंने आपको यह बताया है कि भैया अगर मान लो आप 115 बीएसी लेते हो तो कोई डिडक्शन नहीं ले पाओगे, लेकिन दो डिडक्शन आप ले सकते हो। कौन कौन से? एक तो eighty double J double A का ले सकते हो और एक एटी सीसीडी 2 का ले सकते हो। Next part, payment of professional tax by Devam. Devam ने प्रोफेशनल टैक्स 2000 का पेमेंट किया, ये आपका सैलरी में सेक्शन 16 में डिडक्शन मिलता है। अगर आप 115 बीएसी में जाओगे तो तो डिडक्शन ये नहीं मिलेगा, बट अगर आप नॉर्मल प्रोविजन में जाओगे तो आपको डिडक्शन मिलेगा। उसके बाद Income from property A, जो प्रॉपर्टी ए जो है वो आपकी सेल्फ ऑक्यूपाइड है और सेल्फ ऑक्यूपाइड प्रॉपर्टी का यहाँ पे ये लॉस है। अब एक बात समझना, ये self occupied property house property का लॉस है, तो ये हाउस प्रॉपर्टी का लॉस अगर आप 115 बीएसी नहीं लेते हो, नॉर्मल प्रोविजन में जाते हो तो ये लॉस मिलेगा, बट 115 बीएसी लेते हो तो आपको ये लॉस नहीं मिलेगा। अब आपकी let out property है बी और सी, और इसका आपका नेट लॉस आ रहा है 20,000 का, नेट लॉस आ रहा है 20,000 का। अब एक बात समझना, अगर आप नॉर्मल प्रोविजन से जाते हो तो ये 20,000 को आप सेट ऑफ कर पाओगे किसी और हेड से, कोई दिक्कत नहीं, लेकिन आप 115 बीएसी से जाओगे तो आप किसी और हेड से इसको सेट ऑफ नहीं कर सकते, आपको ये 20,000 का लॉस कैरी फॉरवर्ड करना पड़ेगा। उसके बाद saving bank account interest received of minor son of Devam and minor daughter of Devam, यहां पे ये जो 800 और 2000 का जो इनकम है ये माइनर चाइल्ड का, ये पेरेंट्स के हाथ में क्लब होता है, तो यहां पे देवम के हाथ में क्लब होना चाहिए, यहां पे देवम के हाथ में क्लब होगा। लेकिन इसमें एक चीज समझना, जो 1032 का एग्जेम्पशन रहता है 1500 का, पहले 800 वाला तो पूरा एग्जेम्प्ट हो जाएगा नॉर्मल प्रोविजन में, और दूसरे में 2000 में से 1500 का डिडक्शन मिलेगा, एग्जेम्पशन मिलेगा, 500 टैक्सेबल होगा नॉर्मल प्रोविजन में। लेकिन अगर आप 115 बीएसी लेते हो तो इस केस में, अगर आप 115 बीएसी लेते हो तो इस केस में आपको यहां पे एग्जेम्पशन नहीं मिलेगा, पूरा 500 115 बीएसी लेते हो तो आपका पूरा 800 और 2000 टैक्सेबल होगा। Interest on saving bank account of Devam, Devam का सेविंग बैंक अकाउंट का इंटरेस्ट 28,000 है, पहले आप टैक्सेबल कर दो आईएफओएस में। दूसरा, सेविंग बैंक इंटरेस्ट पे आपको एक 80 टीटीए का डिडक्शन मिलता है, और ये 80 टीटीए का डिडक्शन तब मिलेगा जब आप नॉर्मल प्रोविजन में हो। अगर आप 115 बीएसी में हो तो, तो कोई डिडक्शन नहीं मिलता, दो को छोड़ के, that is 80 CCD 2 and आपका 80 डबल जे डबल ए। उसके बाद interest on public provident fund credited हुआ इस साल में, ये आपका पीपीएफ का इंटरेस्ट है। एक बात बताओ, पीपीएफ का इंटरेस्ट आपका 10-11 में एग्जेम्प्ट होता है, पीपीएफ का इंटरेस्ट है वो 10-11 में एग्जेम्प्ट होता है। और एक बात बताओ, 10-11 के लिए कहीं कुछ बोला हुआ नहीं है, तो आप 115 बीएसी लेते हो या 115 बीएसी नहीं लेते, आपका पीपीएफ का इंटरेस्ट पूरा एग्जेम्प्ट हो जाएगा। So your PPF interest is totally exempt even if you claim the 115 BAC और you not claim the 115 BAC, उससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। Next part, deduction under section 80D, 80E, EEA, 80EEB and 80G 281 है, ये आपको नॉर्मल प्रोविजन में मिलेगा, 115 बीएसी में नहीं मिलेगा। NPS contribution by the Devam, ये खुद का कंट्रीब्यूशन है एनपीएस में। अब एक चीज समझना, जब आप एनपीएस में खुद का कंट्रीब्यूशन करते हो तो आपको डिडक्शन मिलता है 80 CCD 1 में, 80 CCD 1 में और 80 CCD 1B में डिडक्शन ले सकते हो। तो, तो आप नॉर्मल प्रोविजन से जाओगे तो, तो इसका 80 CCD 1 में और 80 CCD 1B में 50,000 तक का डिडक्शन 1B में ले सकते हो। लेकिन ये रेस्ट्रिक्टेड जो 80 CCD 1 होता है ना, वो 80 CCE की लिमिट में आता है। 80 CCE की लिमिट 1.5 लाख है, उसके अंदर अंदर आएगा, तो आप नॉर्मल प्रोविजन में ले सकते हो। लेकिन अगर आप मान लो 115 BAC में जाओगे तो आपको ये नहीं मिलेगा। पीपीएफ कंट्रीब्यूशन बाय देवम, ये पीपीएफ का कंट्रीब्यूशन आपको 80C में जाता है, तो अगर मान लो नॉर्मल प्रोविजन में जाओगे तो आप लोगे, अदरवाइज आप नहीं ले सकते।
Devam wants to know whether he should opt for alternative taxation regime for the assessment year 21-22 or not. Devam आपसे ये पूछना चाहता है कि क्या वो ऑल्टरनेटिव टैक्सेशन रिजिम 115 BAC ले या नहीं ले, वो आपको एडवाइस करनी है। तो ये इसका सॉल्यूशन यहाँ से चालू होता है। आप अगर देखोगे तो यहाँ पे कंपैरेटिव कर रखा है कि नॉर्मल प्रोविजन में क्या होगा, 115 BAC में क्या होगा करके, ठीक है। और देखो यहाँ पे फिर आप देखोगे डिडक्शन वगैरह के बाद में आपको टोटल इनकम दे रखा है, इसमें आ रहा है thirty four eighty five five hundred और इसमें आ रहा है forty three ninety five eight hundred. अब उस पर आप टैक्स निकालोगे तो टैक्स देखोगे तो नॉर्मल प्रोविजन में आपकी तीन ही स्लैब रेट है, बट यहाँ पे आपके छह स्लैब रेट है करके, ठीक है। तो जो टैक्स आ रहा है इसमें eight ninety two four seventy six आ रहा है और इसमें आपका ten lakh ninety eight thousand four ninety आ रहा है। तो आप क्या करोगे, नॉर्मल प्रोविजन से जाओगे, that is more better, because normal provision में आपका जो टैक्स अमाउंट है वो कम है, eight ninety two four seventy six है और इसमें ten ninety eight four ninety है, तो नॉर्मल प्रोविजन is आपके लिए ज्यादा बेटर रहेगा। तो conclusion, In the present question, tax as per normal provision is lower, so Mr. Devam should opt should not opt for 115 BAC for the assessment year 21-22. Got my point or not? Yes, so this is the completion of section 115 BAC. This is the completion of section 115 BAC. तो ये आपका 115 BAC हो जाता है। अब हम पढ़ने वाले हैं एक और सेक्शन जो इसी साल से आई है, that is 115 BAD। अब एक चीज समझना, ये 115 BAD क्या है? 115 BAD भी इसी साल से आई है, BAC भी इसी साल से आई है और BAD भी इसी साल से आई है। अब एक चीज समझना, एक सेक्शन इन्होंने डाली इस साल से, that is section 115 BAD। अब एक बात बताओ, एक सेक्शन हमने पढ़ी थी that is section 115 B double A, और 115 बी डबल ए क्या बोलती थी? 115 जो बी डबल ए है वो क्या बोलती थी कि अगर कोई डोमेस्टिक कंपनी है तो डोमेस्टिक कंपनी के लिए ऑप्शन है आप 22% टैक्स रेट ले सकते हो। 22% प्लस आपका 10% प्लस आपका 4%, ये डोमेस्टिक कंपनी के लिए टैक्स रेट आप ले सकते हो। तो लोगों ने गवर्नमेंट को बोला कि क्यों ना ऐसा ऑप्शन आप कोऑपरेटिव सोसाइटी को भी दे दो। तो इन्होंने देखो, नॉर्मली कोऑपरेटिव सोसाइटी का टैक्स रेट क्या रहता है, अप टू 10,000 तक 10%, 10,000 से 20,000 20%, मोर देन 20,000 30%। और सरचार्ज कितना लगता है आपका? सरचार्ज है वो 12% लगता है अगर इनकम 1 करोड़ से ज्यादा है तो, और हेल्थ एंड एजुकेशन सेस 4% लगता है। ये नॉर्मल कोऑपरेटिव सोसाइटी के लिए टैक्स रेट होता है।
तो इन्होंने बोला कि कोऑपरेटिव सोसाइटी को भी क्यों ना ऐसा बेनिफिट दिया जाए जिसमें कोऑपरेटिव सोसाइटी है वो भी 22% की रेट से टैक्स भर सके। तो इसके लिए लॉ मेकर्स ने इसी साल अमेंडमेंट करके एक नई सेक्शन डाली, that is section 115 BAD। और 115 BAD में उन्होंने क्या किया, कोऑपरेटिव सोसाइटी को भी ऑप्शन दिया कि कोऑपरेटिव सोसाइटी है उस पर टैक्स रेट है वो 22% से लगेगी। तो देखो बेटा, सबसे पहली चीज, ये सेक्शन लगेगी सिर्फ रेजिडेंट कोऑपरेटिव सोसाइटी पे। तो जो भी तुम्हारी रेजिडेंट कोऑपरेटिव सोसाइटी है उस पे ये सेक्शन लगेगी। ये सेक्शन बोलती है कि कोऑपरेटिव सोसाइटी के पास ऑप्शन है, वो टैक्स भर सकती है 22% की रेट से। लेकिन आप बोलोगे सर इसमें सरचार्ज लगेगा, आंसर is yes. आपका सरचार्ज जो लगेगा वो सरचार्ज हमेशा 10% लगेगा इस irrespective of your total income. वो कोऑपरेटिव सोसाइटी का टोटल इनकम अगर 10 रुपया है तो भी आपको सरचार्ज लगेगा, कितना भी टोटल इनकम है उससे कोई फर्क नहीं पड़ता, सरचार्ज 10% एंड आपका जो हेल्थ एंड एजुकेशन सेस है that is the 4% आपको ऑलवेज लगेगा। इसका मतलब ये हुआ कि मैं आपको बताऊं यहाँ इफेक्टिव टैक्स रेट है वो 25.168% आ जाएगी। जो इफेक्टिव टैक्स रेट है that is 25.168% है, that is the effective tax rate. आपका इफेक्टिव टैक्स रेट है वो 25.168% है वो आएगा। तो देखो बेटा मैंने क्या बोला, मैंने बोला कि अगर कोई रेजिडेंट कोऑपरेटिव सोसाइटी है वो बेनिफिट ले सकती है 22% टैक्स का, 10% सरचार्ज ऑलवेज जुड़ेगा और हेल्थ एंड एजुकेशन सेस 4% है वो आपको ऑलवेज जोड़ना पड़ेगा। अब एक चीज समझना, इधर देखना सब लोग, ये जो सेक्शन है ये सेक्शन भी इसी साल ऐड की। तो मैं बताऊं यहां this is added by finance act 2020 and with effect from assessment year 21-22, इस पहला साल है ये अपना वाला करके, ठीक है। अब आप बोल रहे हो कि डोमेस-, सो, सॉरी, रेजिडेंट कोऑपरेटिव सोसाइटी को 22% की रेट से टैक्स लगेगा, बट कुछ बलिदान देना पड़ेगा क्या, कुछ आहुतियां देनी पड़ेगी, कुछ ना कुछ सेक्रीफाइस करना पड़ेगा? आंसर is yes, sacrifice करना पड़ेगा किन किन चीजों का। तो ये कोऑपरेटिव सोसाइटी टेन डबल ए का डिडक्शन नहीं ले सकती। उसके बाद में आपका जो थर्टी टू ए डी जो है इन्वेस्टमेंट अलाउंस, उसका डिडक्शन नहीं ले पाएगी। उसके बाद में जो भी तुम्हारा एडिशनल डेप्रीशिएशन है वो एडिशनल डेप्रीशिएशन का डिडक्शन नहीं ले सकती। उसके बाद में तुम्हारा thirty three A B and thirty three A B that is tea coffee rubber development account, उसका डिडक्शन नहीं ले पाएगी। उसके बाद तुम्हारा थर्टी फाइव वन टू है, थर्टी फाइव वन थ्री है, थर्टी फाइव वन टू ए है, थर्टी फाइव टू डबल ए है, इसका डिडक्शन वो कोऑपरेटिव सोसाइटी नहीं ले पाएगी। उसके बाद तुम्हारा थर्टी फाइव ए डी जो स्पेसिफाइड बिजनेस है उसका डिडक्शन नहीं ले पाएगी। उसके बाद थर्टी फाइव ट्रिपल सी का डिडक्शन नहीं ले पाएगी। और उसके बाद में deduction under chapter six A, deduction under chapter six A, six A का कोई डिडक्शन नहीं ले पाएगी। इसमें दो एक्सेप्शन है कि एक तो आपका एटी जो है एटी एल ए का डिडक्शन ले सकती है और उसके साथ में eighty double J double A का डिडक्शन है वो कोऑपरेटिव सोसाइटी ले सकती है। बाकी आपको कोई भी डिडक्शन नहीं मिलेंगे, ये सब डिडक्शन है, इसमें से आपको कोई डिडक्शन नहीं मिलेगा। एटी एल ए का ले सकते हो। एटी एल ए क्या होता है? आपका I F S C में जो यूनिट होता है, जो international financial service centre IFSC में यूनिट होता है, उनको कुछ डिडक्शन मिलता है तो वो ले सकते हो। और eighty double J double A जो न्यू एम्प्लॉय रिक्रूट करते हो उस पे जो इनकम होता है उसका बेनिफिट आप ले सकते हो थर्टी परसेंट वाला। बाकी ये कोई भी डिडक्शन आप नहीं ले पाओगे, ये डिडक्शन आपको नहीं लेने हैं। अब एक चीज समझना, इन डिडक्शन से रिलेटेड अगर पुराना कोई लॉस है, इन डिडक्शन से रिलेटेड पुराना कोई भी लॉस है तो वो लॉस आपका लैप्स हो जाएगा, उस लॉस को आप नहीं कैरी फॉरवर्ड कर सकते। वही एग्जांपल जैसा मैंने बोला था थर्टी फाइव एडी वाला लॉस और बाकी वाला, तो इन डिडक्शन से अप्रोप्रिएट मतलब इन डिडक्शन से रिलेटेड कोई भी अगर पुराना लॉस है तो वो लॉस को आपको छोड़ना पड़ेगा, उसको ना आप कैरी फॉरवर्ड कर सकते, सेट ऑफ कर सकते। अब एक बात समझना, पुराना अगर एडिशनल डेप्रिसिएशन है, पुराना एडिशनल डेप्रिसिएशन है तो एडिशनल डेप्रिसिएशन अगर अनएब्जॉर्ब डेप्रिसिएशन में तो एडिशनल डेप्रिसिएशन अब नहीं मिलेगा। और जो पुराना एडिशनल डेप्रिसिएशन जो अनएब्जॉर्ब डेप्रिसिएशन में उसको आपको ओपनिंग डब्ल्यूडीवी में ऐड करना पड़ेगा। मींस जिस ईयर में आप ये सेक्शन लोगे, जिस ईयर में आप ये सेक्शन लोगे उस ईयर का, जिस ईयर में आप ये सेक्शन लोगे उस ईयर का जो ओपनिंग डब्ल्यूडीवी रहेगा उसमें आपको ऐड करना पड़ेगा। You got my point और not? Yes. अब एक और चीज समझना, अगर आपने इस सेक्शन का बेनिफिट लिया, ठीक है, अगर आपने इस सेक्शन का बेनिफिट लिया तो आपको एएमटी नहीं लगेगा। ऑल्टरनेट मिनिमम टैक्स है वो ऑल्टरनेट मिनिमम टैक्स आपको नहीं लगेगा। तो मेरे को एक बात बताओ, ये सेक्शन लेते ही आपको एएमटी नहीं लगेगा तो क्वेश्चन ये आता है पुराना एएमटी क्रेडिट पड़ा है उसका क्या करेंगे, वो लैप्स हो जाएगा। पुराना जो एएमटी क्रेडिट आपके पास पड़ा होगा वो एएमटी क्रेडिट आपका लैप्स हो जाएगा, उस एएमटी क्रेडिट का आप कुछ नहीं हो सकता। अब एक और चीज समझना, आप लोग अगर ये सेक्शन लेते हो 115 बीएडी में अगर कोऑपरेटिव सोसाइटी आती है, 115 बीएडी लेती है 22% वाली करके, ठीक है, तो उस केस में एक बार आपने ये ले लिया तो फिर आप इससे आप बाहर नहीं निकल सकते। एक बार आपने ले लिया तो फिर आप इससे बाहर नहीं निकल सकते। लेकिन अगर फ्यूचर में जाके कोई भी कंडीशन का वायलेशन कर दिया, फ्यूचर में जाके कोई भी कंडीशन का वायलेशन कर दिया तो उस केस में आप क्या आ जाओगे, आप नॉर्मल प्रोविजन में आ जाओगे और फिर आप नॉर्मल प्रोविजन ही आप पे एप्लीकेबल होगा, फिर आप 115 बीएडी है वो कोऑपरेटिव सोसाइटी नहीं ले सकती है। अब एक और चीज समझना, सर आप मुझे बोल रहे हो कि इस पे टैक्स रेट 22% लगेगा, 25.168% आएगा इफेक्टिव टैक्स रेट, लेकिन sir what about the special rates की इनकम? जो स्पेशल रेट्स की इनकम होगी उसका क्या होगा? स्पेशल रेट्स की इनकम जैसे एलटीसीजी है उस पर 20% जाता है, एसटीसीजी ट्रिपल वन ए वाला है उस पर आपका 15% जाता है, एलटीसीजी वन वन टू ए वाला है उस पर आपका 10% जाता है। तो ये जो सर टैक्स रेट है इसका क्या होगा? तो ये इनकम जो है वो ये यही टैक्स रेट से जाएगी जो ये टैक्स रेट है। लेकिन यहां पे एक चीज समझना, इसमें हमेशा आपको सरचार्ज 10% जोड़ना ही पड़ेगा।
सरचार्ज है वो आपको 10% जोड़ना ही पड़ेगा एंड आपको हेल्थ एंड एजुकेशन सेस है वो हेल्थ एंड एजुकेशन सेस है वो आपको 4% है वो 4% जोड़ना ही पड़ेगा। तो मैंने क्या बोला कि ये जो स्पेशल रेट्स वाली इनकम है वो स्पेशल रेट से ही जाएगी, आपको 10% सरचार्ज जोड़ना ही पड़ेगा हर जगह करके, ठीक है। And health and education cess है वो हेल्थ एंड एजुकेशन सेस आपको 4% है वो 4% जोड़ना ही पड़ेगा। You got my point और नॉट? अरे बोलो ना, आपको समझा कि नहीं समझा? समझा आपको समझा या नहीं समझा? समझा करके, ठीक है, डन। ये सेम ऐसी की ऐसी सेक्शन है जैसा 115 बी डबल ए था। 115 बी डबल ए जो था ना, सेम वैसी की वैसी सेक्शन है। अब ऐसा जरूरी नहीं कोऑपरेटिव सोसाइटी इसी साल इसको फॉलो करे, हो सकता है उसके पुराने लॉसेज है तो पहले वो सेट ऑफ कर दो, एएमटी क्रेडिट है तो वो पहले सेट ऑफ कर दो, और जिस ईयर में आपको लगता है तब आप ये सेक्शन के साथ जा सकते हो, अदरवाइज आप नॉर्मल प्रोविजन से भी कंटिन्यू कर सकते हो। डन। चलो आ जाओ एक बार अपनी बुक में। ये सेम वैसी की वैसी सेक्शन है 115 BAD, जैसा अपन ने 115 BAA पढ़ा था, सेम वैसा का वैसा सेक्शन है। फर्क सिर्फ इतना है वो डोमेस्टिक कंपनी के लिए है और ये कोऑपरेटिव सोसाइटी के लिए, रेजिडेंट कोऑपरेटिव सोसाइटी के लिए, ठीक है। चलो अब एक बात समझना, मैंने यहां पे दो नोट दे रखे हैं, ये दो नोट का मतलब क्या है इधर देखना बेटा, और ये दोनों नोट जो है ये इनकम टैक्स रूल्स में चेंज की वजह से आए हैं, समझना। पहला note, if assessee opted section 115 B double A, 115 B A C और 115 B A D, B double A वो 22% वाला डोमेस्टिक कंपनी, बी ए सी अभी अपन ने पढ़ा, और बी ए डी जो है वो भी अभी अपन ने पढ़ा करके, ठीक है। If any unabsorbed additional depreciation of earlier years, मतलब अर्लियर ईयर्स का अनएब्सॉर्ब्ड डेप्रिसिएशन है एडिशनल वाला, then it will not be allowed to set off in current year but shall be added to the opening WDV of block in the year in which assessee opted such section. मतलब जिस ईयर में आपने ये सेक्शन लिया उस ईयर की ओपनिंग WDV में आपको additional depreciation in unabsorbed depreciation उसको ऐड करना रहेगा, जैसा मैंने आपको समझाया था आज। उसके बाद एक और चीज है, ये भी रूल्स बनाया कि if assessee opted section 115 BA, 115 BA वो 25% वाली सेक्शन, या 115 B double A 22% वाली डोमेस्टिक कंपनी, 115 BAB 15% new manufacturing company, ठीक है, 115 BAC 6 स्लैब वाली और 115 BAD cooperative society वाली। तो maximum depreciation allowed is 40% means आप अगर ये सेक्शन लेते हो तो आपको मैक्सिमम डेप्रिसिएशन कितना अलाउ होगा पता है? सिर्फ 40%। मैक्सिमम डेप्रिसिएशन है वो 40% अलाउ होगा। आप मुझे पूछोगे सर ये बताने की जरूरत क्या थी, क्या जरूरत थी बताने की? क्योंकि आज की डेट में तो ऐसे भी आपको मैक्सिमम डेप्रिसिएशन 40% ही तो है। आप देखोगे पॉल्यूशन कंट्रोल इक्विपमेंट, कंप्यूटर्स वगैरह पे तो मैक्सिमम डेप्रिसिएशन तो ऐसे भी 40% है। तो ये बताने की जरूरत क्या थी, मैं बता दूं, ये बताने की जरूरत थी रीजन ये कि आपको पता है एक जगह 45% भी है, कहां पे? अगर आपने पता है motor vehicle acquired and put to use किया ट्वेंटी, ट्वेंटी थर्ड अगस्त 2019 से लेके थर्टी फर्स्ट मार्च 2020 के बीच में, थर्टी फर्स्ट मार्च 2020 के बीच में, इस पीरियड में अगर आपने acquired and put to use किया मोटर व्हीकल, तो आपको पता है नॉर्मल 15% की जगह 30 हो जाएगा और हायरिंग बिजनेस है तो 30 की जगह 45 हो जाएगा। वहां 45 है तो भी आपको कितना मिलेगा, मैक्सिमम 45 मिलेगा, सॉरी मैक्सिमम 40 मिलेगा। तो अगर मान लो आप हायरिंग बिजनेस में हो और हायरिंग बिजनेस में आपका अगर कोई भी मोटर व्हीकल है वो between this particular period acquired and put to use किया है ट्वेंटी थर्ड अगस्त 2019 से लेकर थर्टी फर्स्ट मार्च 2020 के बीच में अगर आपने acquired and put to use किया है तो उस पर डेप्रीशिएशन आपका 45 मिलता है, लेकिन आप ये सेक्शन लेते हो तो आपको मैक्सिमम वो भी 40 हो जाएगा, उस पर भी मैक्सिमम 40% ही डेप्रीशिएशन मिलेगा। You got my point और not? Yes. इसके बाद ये सेक्शन आपका 115 BAC वाला हो गया। उसके बाद मैंने एक 115 BAB को लेके भी एग्जांपल है, ठीक है, डन। तो आपका यहां पे स्पेशल रेट्स वाला जो टॉपिक है वो आपका कंप्लीट हो जाता है, ठीक है। अब यहां पे एक चीज समझना, एक दो छोटे छोटे अमेंडमेंट सेक्शन 115 BAA और BAB में भी है। 115 BAA क्या बोलती है कि अगर कोई भी डोमेस्टिक कंपनी है वो डोमेस्टिक कंपनी 22% की रेट से टैक्स पे कर सकती है, और बेटा सरचार्ज हमेशा 10% लगेगा, हेल्थ एंड एजुकेशन सेस हमेशा 4% लगेगा। अब एक चीज समझना, लेकिन यहां पे उस कंपनी को कुछ बेनिफिट छोड़ने पड़ेंगे। बेनिफिट्स क्या-क्या छोड़ने पड़ेंगे? तो जैसा मैंने आपको 115 BAC में पढ़ा है वैसी ही बात है कि आप टेन डबल ए का डिडक्शन नहीं ले सकते, आपको thirty two one two additional depreciation नहीं मिलेगा, thirty two AD investment allowance, thirty three A B A B A नहीं मिलेगा, ये साइंटिफिक रिसर्च वाले जो डिडक्शन है वो आपको ये वाले नहीं मिलेंगे, thirty five one one sorry thirty five one two one two A one three thirty five two double and thirty five two A B ये नहीं मिलेगा, सेक्शन थर्टी फाइव एडी नहीं मिलेगा, thirty five C C C C C D नहीं मिलेगा। एज वेल एज एक बात समझना, लास्ट ईयर तक इस सेक्शन में क्या लिखा हुआ था पता है? लास्ट ईयर तक इस सेक्शन में था कि आप डिडक्शन अंडर चैप्टर सिक्स ए में इनकम बेस्ड डिडक्शन नहीं ले सकते, मींस आप एटीआईए से एटीआरआर भी नहीं ले सकते। लेकिन इस बार एक अमेंडमेंट ये हुआ है कि आप कोई भी डिडक्शन अंडर चैप्टर सिक्स ए नहीं ले सकते। Means assessee can not claim the any deduction under chapter six A. Under chapter six A का आप कोई डिडक्शन नहीं ले सकते, मींस एटीजी भी नहीं ले सकते, एटीजीजी भी पॉलिटिकल पार्टी को डोनेशन दिया वो भी नहीं ले सकते। सिर्फ तीन डिडक्शन ले सकती है कंपनी, डोमेस्टिक कंपनी। एक तो eighty double J double A, ये न्यू एम्प्लॉय रिक्रूट करते हो थर्टी परसेंट, एक eighty L A, eighty L A क्या होता है वो तुम्हारा लाइक एनी उसमें आईएफएससी में आपका यूनिट है तो, और एटीएम, इन एटीएम में आपको पढ़ाऊंगा, ये भी एक नई सेक्शन है, that is inter corporate dividend वाली। तो आप ये तीन डिडक्शन ले सकते हो, eighty double J double A, eighty L A and eighty M. इसको छोड़ के और भी अंडर चैप्टर सिक्स ए का कोई भी डिडक्शन आप नहीं ले पाओगे अगर आप ये 22% वाली सेक्शन लेते हो तो। अब एक और चीज समझना, इसको लेके यहां पे एक और वो क्लेरिफिकेशन आया कि आपको एडिशनल डेप्रिसिएशन इस साल तो अलाउ ही नहीं होगा, और जो एडिशनल डेप्रिसिएशन तुम्हारे अनएब्जॉर्ब डेप्रिसिएशन में है, मिस पुराना अनएब्जॉर्ब डेप्रिसिएशन है, उसमें अगर एडिशनल डेप्रिसिएशन है तो वो एडिशनल डेप्रिसिएशन अलाउ तो होगा नहीं, और वो एडिशनल डेप्रिसिएशन आपके ब्लॉक के ओपनिंग डब्ल्यूडीवी में जुड़ जाएगा। जैसा मैंने आपको 115 बीएससी में पढ़ाया वैसा का वैसा आपके ओपनिंग डब्ल्यूडीवी ऑफ ब्लॉक में जुड़ जाएगा जो एडिशनल डेप्रिसिएशन तुम्हारे ओपनिंग डब्ल्यूडीवी में है करके, ठीक है। चलो बाकी इस सेक्शन में और कोई भी चेंज नहीं है 115 बी डबल ए में। 115 बी ए बी जो सेक्शन है 15% वाली कि 15% टैक्स रेट लगेगा मैन्युफैक्चरिंग एक्टिविटी से जो प्रॉफिट होगा, उसमें आपकी कंडीशंस क्या क्या थी। कंडीशन में पहली कंडीशन तो ये कि कंपनी जो है वो सेटअप रजिस्टर्ड होनी चाहिए फर्स्ट अक्टूबर 2019 या उसके बाद में, और उसका मैन्युफैक्चरिंग बिजनेस स्टार्ट हो जाना चाहिए अप टू 31 मार्च 2023 तक। कंपनी न्यू होनी चाहिए, स्प्लिट अप और रिकंस्ट्रक्शन नहीं चलेगा। प्लांट एंड मशीनरी न्यू होनी चाहिए, 20% तक सेकंड हैंड चल सकती है या इंपोर्टेड सेकंड हैंड चलेगी। उसके बाद में मैंने आपको ये बताया हुआ था इस सेक्शन में कि भैया आप जो बिल्डिंग या कन्वेंशन सेंटर यूज हुआ था, बिल्डिंग होटल या कन्वेंशन सेंटर यूज हुआ था, उसको यूज नहीं करोगे, मैन्युफैक्चरिंग बिजनेस में होना चाहिए। अब एक चीज समझना, यहाँ पे कुछ बिजनेस ऐसे हैं जो मैन्युफैक्चरिंग नहीं माने जाएंगे। कौन कौन से? अगर मान लो आप कंप्यूटर सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट करते हो, मैन्युफैक्चरिंग नहीं है। माइनिंग मैन्युफैक्चरिंग नहीं है। जो भी मार्बल ब्लॉक्स होते हैं उसको जो स्लैब्स में काटना होता है उसको अपन मैन्युफैक्चरिंग नहीं बोलेंगे। जो bottling of gas into cylinder करते हो वो मैन्युफैक्चरिंग नहीं है। मूवी का प्रोडक्शन या बुक का प्रिंटिंग वो मैन्युफैक्चरिंग नहीं है। एक क्लेरिफिकेशन ये है कि आप अगर पावर जनरेशन करते हो तो वो मैन्युफैक्चरिंग माना जाएगा। अगर आप पावर जनरेशन करते हो तो पावर जनरेशन आपका मैन्युफैक्चरिंग बिजनेस में आ जाएगा। उसके बाद में अब एक चीज समझना, यहां पे भी ये था कि कंपनी ये डिडक्शन नहीं लेनी चाहिए, कौन कौन से टेन डबल ए और ये सब। इसमें भी ये अमेंडमेंट हुआ है कि इस साल से कंपनी अंडर चैप्टर सिक्स ए का कोई डिडक्शन नहीं ले पाएगी। Means under any provision of chapter six A का कोई डिडक्शन नहीं ले पाएगी, दो को छोड़ के, eighty double J double A and eighty M. Eighty M होता है इंटर कॉर्पोरेट डिविडेंड के लिए और eighty double J double A जो होता है वो आपका जो न्यू एम्प्लॉय रिक्रूट करते हो उसका 30% का जो सैलरी का डिडक्शन मिलता है वो वाला। तो लास्ट ईयर तक कैसा था, सिर्फ इनकम बेस्ड डिडक्शन नहीं मिलते थे, लेकिन इस बार इन्होंने लॉ में अमेंडमेंट करके लिखा है कि कोई भी डिडक्शन नहीं मिलेगा, अंडर चैप्टर सिक्स ए का कोई डिडक्शन नहीं मिलेगा। जैसे पॉलिटिकल पार्टी को डोनेशन दिया तो वो भी डिडक्शन नहीं मिलेगा 115 बी डबल ए और बी ए बी और बी ए सी और बी ए डी में तो था ही था ऐसा करके, ठीक है।
अब है ना, मैंने यहां पे एक टेबल बना के दी है और ये टेबल में मैंने बताया है 115 BAB जो सेक्शन है उसके लिए टैक्स रेट जो है वो टैक्स रेट क्या रहेगी। तो देखो मैन्युफैक्चरिंग एक्टिविटी से जो इनकम है उस पर आपको 15% की टैक्स रेट रहेगी, मैन्युफैक्चरिंग एक्टिविटी से जो इनकम है। जो नॉन मैन्युफैक्चरिंग एक्टिविटी से इनकम है जिसके लिए कोई स्पेशल रेट दे नहीं रखा है उस पर आपकी 22% रहेगी। और STCG on sale of depreciable asset, आपने अगर डेप्रिशिएबल असेट को बेच दिया और उस पर शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन ही होता है हमेशा, उस पर टैक्स रेट है वो आपकी 15% रहेगी। आप बोलोगे 15% क्यों? क्योंकि एक बात बताओ, जब आप डेप्रीशिएशन क्लेम करते हो तो डेप्रीशिएशन ने तुम्हारे मैन्युफैक्चरिंग एक्टिविटी की इनकम को कम किया होगा, मतलब आपने कितना टैक्स बचाया 15%, तो अब आप बेचोगे तो उस पर टैक्स कितना लगेगा 15%। तो शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन होता है ऑन डेप्रीशिएबल असेट, उस पर 15% और नॉन डेप्रीशिएबल असेट पे तुम्हारा 22%। और ऐसा अगर कोई भी प्रॉफिट जो आप एक्सेसिव प्रॉफिट कमा रहे हो रीजनेबल से ज्यादा, तो उस पर एओ कर सकता है, निकाल सकता है, उस पर 30% और स्पेशल रेट्स वाली इनकम है उस पर स्पेशल रेट से ही टैक्स लगेगा। और ये जितनी भी टैक्स रेट है उसमें 10% हमेशा सरचार्ज जुड़ता है और हेल्थ एंड एजुकेशन सेस है वो आपका 4% हमेशा जुड़ेगा। उसके बाद में मैंने 115 BAB से रिलेटेड एक क्वेश्चन भी दे रखा है, बड़ा प्यारा सा क्वेश्चन है और ये वाला क्वेश्चन आप देखोगे करके यहाँ पे दे रखा है 115 BAB से रिलेटेड ये क्वेश्चन जो बीबी लिमिटेड है ये 115 BAB से रिलेटेड क्वेश्चन दे रखा है। इसमें मैंने देखो 50,000 का पॉलिटिकल पार्टी को डोनेशन दिया, तो कंपनी ने पॉलिटिकल पार्टी को डोनेशन दिया तो 80 GGB में डिडक्शन मिलना चाहिए, बट नहीं मिलेगा। इस साल से कोई डिडक्शन अंडर चैप्टर 6 से नहीं मिलेगा। 115 BAB की बात करूं तो सिर्फ 80M और 80 डबल जे डबल ए का डिडक्शन मिलेगा, ठीक है। चलो, सो आपका जो पहला टॉपिक है टैक्स रेट, उसमें इतने ही अमेंडमेंट है जितने मैंने आपको कराए। चलो अब अपन चलते हैं capital gain and taxation of gift पे। तो सर कैपिटल गेन की अगर बात करें तो कैपिटल गेन में क्या क्या अमेंडमेंट है, तो पहला अमेंडमेंट तो आपका इंडेक्स नंबर का है। तो इंडेक्स नंबर जो आपके एग्जाम के लिए है वो 301 है। लास्ट ईयर का इंडेक्स नंबर प्रीवियस ईयर 1920 के लिए 289 था, आपके एग्जाम के लिए 301 है। For the previous year 2021 your index number is 301, that is the first amendment in the capital gain. अब एक चीज समझना, एक दूसरा अमेंडमेंट एक और है जो मैं बोलूंगा welcome amendment नहीं है करके, ठीक है, welcome amendment नहीं है। क्यों नहीं है welcome amendment, अभी मैं बताता हूं। एक अमेंडमेंट किया इस बार निर्मला सीतारमन जी ने, और ये अमेंडमेंट मतलब लाइक अपने लिए तो अच्छा नहीं है, आप और मेरे लिए अच्छा नहीं है, मतलब एसएससी के पॉइंट ऑफ व्यू से अच्छा नहीं है। अमेंडमेंट ये है, इधर देखना कि लाइक आपको पता है अगर कोई असेट 1/4/2001 से पहले का होता है तो उसके लिए कॉस्ट क्या लेते हैं। तो 1/4/2001 से पहले का कोई असेट होता है तो आपको पता है उसके लिए हम कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन लेते हैं कि जो उसकी कॉस्ट है और FMV as on 1/4/2001 whichever is higher, जो उसकी कॉस्ट है और FMV as on 1/4/2001 whichever is higher. अब इन्होंने इस बार एक अमेंडमेंट किया, और इन्होंने बोला कि अगर कोई भी इमूवेबल प्रॉपर्टी 1/4/2001 से पहले वाला है, इमूवेबल प्रॉपर्टी है, और वो इमूवेबल प्रॉपर्टी आपने 1/4/2001 से पहले एक्वायर किया था, तो उसके लिए आपको एफएमवी का बेनिफिट मिलेगा एज ऑन 1/4/2001, कोई दिक्कत नहीं। अब एक चीज समझना, इन्होंने एक अमेंडमेंट किया कि अगर उस प्रॉपर्टी का 1/4/2001 को एसडीवी अवेलेबल है, एसडीवी का मतलब स्टैम्प ड्यूटी वैल्यू, अगर एसडीवी अवेलेबल है, स्टैम्प ड्यूटी वैल्यू अवेलेबल है, तो बेटा जो फेयर मार्केट वैल्यू है ना वो एसडीवी से ज्यादा नहीं हो सकती। जो फेयर मार्केट वैल्यू है वो एसडीवी से ज्यादा नहीं होगी। That fair market value as on 1/4/2001 is restricted to SDV as on 1/4/2001। तो पहले क्या होता था कि अपन अपने जो पेरेंट्स दादाजी की कोई प्रॉपर्टी थी आज अपन बेचते थे तो अपन क्या इमेजिनरी बेसिस पे एफएमवी एज ऑन 1/4/2001 लेते, ले लेते थे और अपन हमेशा ज्यादा लेने की कोशिश करते थे। एफएमवी हमेशा हम ज्यादा लेते थे और ज्यादा लेते थे, जिससे क्या होता था कैपिटल गेन कम आता था, कॉस्ट बढ़ जाती थी। लेकिन अब इन्होंने क्या बोला कि 1/4/2001 को अगर आपका एसडीवी अवेलेबल है तो एफएमवी कभी भी एसडीवी से ज्यादा नहीं हो सकती। जो आपकी फेयर मार्केट वैल्यू है, that fair market value as on 1/4/2001 is restricted to SDV. अगर एसडीवी अवेलेबल है तो एसडीवी से ज्यादा नहीं हो सकती, आपको एसडीवी लेनी पड़ेगी अगर एफएमवी ज्यादा है तो। बट एफएमवी कम है तो एफएमवी ले लो, कोई दिक्कत ही नहीं है, ठीक है। एफएमवी कम है तो, तो एफएमवी लो, बट एफएमवी एसडीवी से ज्यादा है तो फिर एसडीवी है वो आपको लेनी पड़ेगी। एसडीवी और कॉस्ट को कंपेयर करोगे। You got my point और not? Yes. चलो तो देखो यहां पे क्या लिखा है, और इसके लिए भी मैंने हर जगह एग्जाम्पल दिए हैं। तो देखो, in case of immovable property, ये सिर्फ इमूवेबल प्रॉपर्टी क्योंकि एसडीवी का कंसेप्ट इमूवेबल प्रॉपर्टीज पे लगता है। If SDV as on 1/4/2001 is available, then FMV as on 1/4/2001 should not be more than SDV as on 1/4/2001 added by Finance Act 2020 and with effect from assessment year 21-22 से ये प्रोविजन लग रहा है। So this provision is applicable from assessment year 21-22. अब एक चीज समझना, यहां पे हमने कुछ एग्जाम्पल भी आपको दे रखे हैं और उस एग्जाम्पल में सबसे पहला जो एग्जाम्पल है वो अपन देखते हैं। इधर देखो, सबसे पहला एग्जाम्पल मैंने क्या दे रखा है, all people just pay attention. Mister Bibi acquire a house property on 16 July 1992। 16 जुलाई 1992 को अपन ने घर खरीदा था, कितने में? 2 लाख में। तो हमारी कॉस्ट क्या है? 2 लाख, कॉस्ट है वो 2 लाख। एफएमवी एज ऑन 1/4/2001 4,50,000 है और एसडीवी 3,60,000 है। तो देखो एफएमवी एसडीवी से ज्यादा है, it is restricted to SDV, तो मैं किसको कंपेयर करूंगा? 2 लाख को और 3,60,000 को कंपेयर करूंगा। तो यहां पे 3,60,000 जो है वो मेरी क्या बन जाएगी? Cost of acquisition. So actual cost और FMV as on 1/4/2001, but FMV should not be more than SDV, तो मैं एसडीवी ले लूंगा यहां पे। अब एक बात समझना, दूसरा एग्जाम्पल, Mister Bibi acquire a house property as on 16 July 1992 for rupees 2 lakh. FMV as on 1/4/2001 जो है वो 450 है और एसडीवी 760 है। देखो एसडीवी ज्यादा है तो, तो कोई दिक्कत ही नहीं है मेरे को, तो एफएमवी से एसडीवी जो है वो ज्यादा है तो कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। एसडीवी अगर मान लो एफएमवी ज्यादा होती तो एसडीवी लेता, अब तो यहां तो मैं क्या करूंगा, एफएमवी 450 और कॉस्ट 2 लाख, तो मैं कितना लूंगा, 450 लूंगा। BB acquire house property on 16 July 1992 for 2 lakh, FMV 1.5 lakh है और एसडीवी एक बीस है। अब एक बात बताओ आप, कोई बात नहीं, एफएमवी की जगह आप ले लो एसडीवी, एसडीवी कितना एक बीस आएगा, एक बीस लोगे, बट एक बीस को कंपेयर किससे करोगे, कॉस्ट से, 2 लाख से, तो 2 लाख ज्यादा है तो आपकी कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन क्या आएगी, 2 लाख आएगी। अब एक और चीज समझना, BB acquire house property for 2 lakh, FMV दे रखा है 450 और एसडीवी अवेलेबल ही नहीं है, तो जब एसडीवी अवेलेबल ही नहीं है तो आप एफएमवी देखोगे, तो एफएमवी और cost higher comes to the 450, तो आपका कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन हो जाएगा 450। You got my point और नॉट? अरे बोलो ना, समझा कि नहीं समझा आपको? बोलो ना, आपको समझा या नहीं समझा? समझा। चलो अब एक बात समझना, अब अपन और आगे समझते हैं। इधर देखो और क्या अमेंडमेंट है, तो और मैं कैपिटल गेन की अगर मैं बात करूं तो capital gain, capital gain, capital gain में यस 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 एक अमेंडमेंट है इन द सेक्शन 50C, 50C में। और 50C में अमेंडमेंट क्या है, एक बात बताओ, 50C क्या बोलती है, समझना। 50C आपको यह बोलती है कि अगर कोई भी इमूवेबल प्रॉपर्टी जो आपकी कैपिटल असेट है उसको ट्रांसफर करते हो तो आपके लिए फुल वैल्यू ऑफ कंसिडरेशन क्या होगा, फुल वैल्यू ऑफ कंसिडरेशन जितने में किया। लेकिन एक चीज समझना, अगर आपका स्टैम्प ड्यूटी वैल्यू कंसिडरेशन के 105% से ज्यादा है, कंसिडरेशन के 105% से ज्यादा है, तो उस केस में आपका एसडीवी जो है वो फुल वैल्यू ऑफ कंसिडरेशन माना जाएगा। मतलब 5% का टॉलरेंस बैंड था, वो 5% का tolerance band by finance act 2020 से 10% कर दिया है। 10% कर दिया है, इसका मतलब ये हुआ कि अब बेटा आपका जो टॉलरेंस बैंड है वो 10% देखा जाएगा। इसका मतलब ये हुआ कि एसडीवी अगर कंसिडरेशन के 110% से ज्यादा है तो आपको एसडीवी लेना है, अदरवाइज आपको सेल कंसिडरेशन ही लेना है। तो जैसे मैं अगर एग्जांपल लेना चाहूं तो मैं ये बोलूंगा कि सेलिंग प्राइस मान लो आपका 1 लाख है और आपका जो एसडीवी है वो मान लो 1,12,000 है, तो आपका फुल वैल्यू ऑफ कंसिडरेशन कितना आ जाएगा, एक लाख बारह हजार, one lakh twelve thousand, because it is more than आपका 10%, मोर देन 10%। अब एक चीज समझना, अगर मान लो आपका सेलिंग प्राइस है वो 1 लाख ही है, आपका सेलिंग प्राइस है वो 1 लाख है एसडीवी जो है वो वन लाख सेवन थाउजेंड है, ठीक है, तो कितना आएगा, 1 लाख ही आएगा because it is not more than 110% of consideration. और मैं बता दूं ये टॉलरेंस बैंड जो 10% का हुआ है ये आपके 43 सीए में भी हुआ है। 43 सीए जो मैंने इसमें आईएफओएस में दे रखी है कि अगर आप stock in trade builder transfer करता है तो वहां पे भी हुआ है, एज वेल एज जो 56 210 सेक्शन है, जो गिफ्ट वाली, जो गिफ्ट में मिलता है या आप लो कंसिडरेशन पे खरीदते हो, तो लो कंसिडरेशन पे जब इमूवेबल प्रॉपर्टी को खरीदते हैं तो आपके आईएफओएस में टैक्स लग जाता है डिफरेंस पे। कब? अगर आपका डिफरेंस 50,000 से ज्यादा है और एसडीवी जो है वो आपका 110% ऑफ कंसिडरेशन से ज्यादा है तो डिफरेंस पे आईएफओएस में टैक्स लगता है। वहां पे भी, वहां पे भी बेटा 110% हो गया है 105% की जगह, मींस 105% की जगह वहां पे भी आपका 110% हो चुका है, ठीक है। चलो उसके बाद एक चीज समझना, क्वेश्चन ये आता है कि सर हम जो डेट ऑफ अग्रीमेंट या डेट ऑफ रजिस्ट्रेशन कौन सी डेट का एसडीवी लेंगे, स्टैम्प ड्यूटी वैल्यू है वो स्टैम्प ड्यूटी वैल्यू हम कौन सी डेट का ले, तो मैं बता दूं स्टैम्प ड्यूटी वैल्यू आपको कौन सी डेट का लेना चाहिए, डेट ऑफ अग्रीमेंट या डेट ऑफ रजिस्ट्रेशन। तो मैंने बताया हुआ है आपको स्टैम्प ड्यूटी वैल्यू नॉर्मली लेना चाहिए रजिस्ट्रेशन की डेट का, बट अगर date of agreement and date of registration अलग अलग है, अगर date of agreement and date of registration अलग अलग है तो आप डेट ऑफ अग्रीमेंट की डेट का स्टैम्प ड्यूटी वैल्यू ले सकते हो। अगर अग्रीमेंट की डेट या उससे पहले पहले आपको कुछ ना कुछ पैसा मिल गया हो by account pay cheque, account pay demand draft, any mode of electronic clearing system through bank account और any other electronic mode as may be prescribe. ये जो any other electronic mode as may be prescribe, तो सर अभी क्या प्रिस्क्राइब कर दिया? आंसर इज यस। 29 जनवरी 2020 को एक नोटिफिकेशन के थ्रू इन्होंने ये जो है वो any other mode as may be prescribe में मोड डाले हैं। कौन कौन से? Credit card, debit card, net banking, IMPS, उसके बाद में आरटीजीएस, एनईएफटी एंड भीम यूपीआई एंड क्यूआर code. ये जो है ये इन्होंने क्या किया है, यहां पे आपके अदर स्पेसिफाइड मोड में डाले हैं कि ये मोड से भी चलेगा। कौन कौन सा? Debit card, credit card, net banking से आप, आईएमपीएस से करो या फिर यूपीआई से करो आप, या आरटीजीएस, एनईएफटी या भीम करके जो आधार पे होता है क्यूआर कोड वगैरह वो इसमें चलेगा। अब एक चीज समझना, above notification is also applicable for this section. ये जितनी भी सेक्शन है इनके केस में भी ये नोटिफिकेशन लग जाएगा। अब एक सेक्शन होती है 50 सीए। 50 सीए में भी एक छोटा सा अमेंडमेंट है, ये है 50 सीए क्या बोलती है कि अगर आप किसी अनकोटेड शेयर बेचते हो और अनकोटेड शेयर का सेलिंग प्राइस अगर एफएमवी से कम है तो FMV full value of consideration माना जाएगा। Means if you transfer unquoted share, अगर आपने अनकोटेड शेयर बेचे और अनकोटेड शेयर के केस में, अनकोटेड शेयर आपने बेचे और अनकोटेड शेयर के केस में आपका अगर सेलिंग प्राइस एफएमवी से कम है तो एफएमवी आपका फुल वैल्यू ऑफ कंसिडरेशन माना जाएगा। लेकिन इन्होंने इस बार एक एक्सेप्शन डाला है कि अगर किसी कंपनी के केस में सेक्शन 241 लग गया है या 242 लग गया है, 241 242 क्या होता है? कंपनीज एक्ट का।
कि मैनेजमेंट जब करप्ट हो जाता है तो गवर्नमेंट है वो मैनेजमेंट किसी और को ट्रांसफर कर देती है, ठीक है। मैनेजमेंट जो है वो लाइक अपॉइंट करती है नए लोगों को और उनको मैनेजमेंट ट्रांसफर कर देती है। तो उस केस में अगर कोई कंपनी है और उसके शेयर बिके तो उस केस में ये सेक्शन जो है वो नहीं लगेगी, उस केस में नहीं लगेगी जब कंपनीज एक्ट का सेक्शन 241 या 242 लग चुका है। चलो तो ये आप एक बार देख लेना। बाकी और अमेंडमेंट में एक इधर है, बाकी तो ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है। कैपिटल गेन में अगर मैं बात करूं, यस, एक अमेंडमेंट ये है जो मैं बोल सकता हूं अच्छा अमेंडमेंट है। एक कंसेप्ट है सेग्रीगेटेड पोर्टफोलियो और साइड पॉकेटिंग। अब ये सेग्रीगेटेड पोर्टफोलियो और साइड पॉकेटिंग क्या होता है, इसको मैं शानदार वाला आज आपको पढ़ा देता हूं, ठीक है। चलो तो हम चलेंगे segregated portfolio and side pocketing के सर ये सेग्रीगेटेड पोर्टफोलियो और साइड पॉकेटिंग होता क्या है। चलो यस पीपल, तो अभी हम चालू करने वाले हैं एक बड़ा ही इंटरेस्टिंग कंसेप्ट, और वो कंसेप्ट है उसको बोलते हैं सेग्रीगेटेड पोर्टफोलियो। तो चलो इधर देखो बेटा, हम सीखने वाले हैं that is segregated portfolio या जिसको साइड पॉकेटिंग भी बोला जाता है। बड़ा इंटरेस्टिंग कंसेप्ट है सेग्रीगेटेड पोर्टफोलियो और साइड पॉकेटिंग। अब पहली चीज तो आप पूछोगे ये क्या होता है सेग्रीगेटेड पोर्टफोलियो साइड पॉकेटिंग, ये क्या होता है? ये डेट म्यूचुअल फंड के केस में लगता है। तो जितने भी डेट म्यूचुअल फंड होते हैं वो डेट म्यूचुअल फंड के केस में ये कंसेप्ट लगता है। अब ये डेट म्यूचुअल फंड क्या होते हैं आपको पता है ना कि जो लोगों से पैसा लेते हैं म्यूचुअल फंड वो डेट मार्केट में लगाएंगे। डेट मार्केट में मींस किसी कंपनी के डिबेंचर में, बॉन्ड्स में, गवर्नमेंट सिक्योरिटी में, डेट इंस्ट्रूमेंट में लगाएंगे, that is called debt mutual fund. अब एक चीज समझना, आपको पता रहेगा थोड़े दिन पहले एक म्यूचुअल फंड कंपनी थी फ्रैंकलिन करके, I think Franklin ही नाम था, वो बंद हो गई और उसके जितने भी म्यूचुअल फंड स्कीम्स थे वो सब म्यूचुअल फंड स्कीम्स है वो बंद हो गए। अब वो बंद क्यों हुए उसके पीछे का रीजन भी आप समझना यहाँ पे, क्योंकि बहुत सारी उसकी असेट थी वो खराब हो गई। उसकी जो असेट थी वो असेट, बहुत सारी असेट जो थी वो असेट क्या हो गई, खराब हो गई करके, ठीक है, जिसको अपन डिस्ट्रेस असेट बोल सकते हैं, खराब हो गई। अब एक बात समझना, एक एग्जाम्पल लेते हैं और एग्जाम्पल से समझने की कोशिश करते हैं, सब लोगों का ध्यान इधर होना चाहिए। जैसे फॉर एन एग्जाम्पल हुआ ये कि एक कंपनी है जिसका नाम है कोटक, और कोटक का एक डेट म्यूचुअल फंड है, फॉर एन एग्जांपल, हाँ, कोटक का एक डेट म्यूचुअल फंड है। और आज की डेट में क्या हुआ, मैं ऐसे ही एक डेट ले रहा हूं, जैसे मान लो 15 जनवरी 2021 को आज की डेट में जो कोटक का डेट म्यूचुअल फंड है उसका टोटल असेट जो है, आप देखो एनएवी कैसे निकालते हो, असेट डिवाइड बाय यूनिट्स, तो असेट्स को यूनिट से डिवाइड करते हो तो आपको एनएवी मिलता है। तो यहां पे असेट जो है वो मान लो 10 लाख की है, for an example. Debt mutual fund के पास जो असेट्स है वो 10 लाख की है और यहां पे यूनिट्स है वो 10,000 यूनिट है।
और 10,000 यूनिट है, 10 लाख डिवाइड बाय 10,000, तो मेरे को एक बात बताओ एनएवी कितना आया? एनएवी 100 है। एनएवी जो आया net asset value that is the 100, एक म्यूचुअल फंड कंपनी का एनएवी आया 100। अब एक चीज समझना, इस दिन क्या होता है, ये जो 15 जनवरी 2021 है उस दिन क्या होता है कि मान लो ये जो टोटल असेट जो 10 लाख की है, इस 10 लाख की असेट में 1 लाख के जो बॉन्ड्स खरीदे हुए थे और वो बॉन्ड्स थे डीएचएफएल के, किसके? डीएचएफएल के, और डीएचएफएल जो है वो खराब हो गया। डीएचएफएल के जो बॉन्ड्स थी उसकी रेटिंग खराब हो गई, और रेटिंग खराब होती है, जब भी रेटिंग खराब होती है तो म्यूचुअल फंड कंपनी क्या करती है, अब उनको लगता है कि भैया ये 1 लाख की असेट तो आने वाली नहीं है, ये जो 1 लाख की असेट है जो डीएचएफएल के बॉन्ड्स है वो तो गया, वो तो डूब गया पैसा। तो यहां पे कंपनी क्या करती है उसी दिन कि जो 10 लाख जो असेट था इसमें से 1 लाख जो है वो डीएचएफएल का बॉन्ड्स था तो उसको हटा देती है और डिवाइड बाय 10,000 यूनिट, तो यहां पे क्या कर देती है वो एनएवी को गिरा देती है, 90 रुपीज एनएवी हो जाता है। मींस उस दिन आपका ड्रास्टिकली एनएवी जो है नेट असेट वैल्यू है वो कम हो जाती है, 90 हो जाती है। अब एक चीज समझना, जैसे ही 90 हुई तो बहुत सारे जो यूनिट होल्डर है वो बेच बाच के चले जाएंगे 90 पे, बहुत सारे यूनिट होल्डर को डर लगने लग जाएगा और वो 90 पे बेच के चले जाएंगे। अब उस दिन क्या होगा, बहुत नए यूनिट होल्डर भी आएंगे, उनको 90 की एनएवी पे यूनिट मिलेगी, उनको 90 की एनएवी पे यूनिट मिलेगी और जो सेल करके जाएगा उसको 90 पे सेल करके जाएगा। अब एक बात बताओ, मान लो 3 साल बाद डीएचएफएल से वो पैसा रिकवर हो गया, डीएचएफएल से वो पैसा जिस दिन रिकवर होगा आपकी असेट बढ़ जाएगी, आपकी असेट उस दिन एनएवी एकदम बढ़ जाएगी। तो अब एक बात समझना, डीएचएफएल से ये 1 लाख रुपया है, ये मान लो कोटक महिंद्रा म्यूचुअल फंड को 3 साल बाद मिला, तो 3 साल बाद जब मिला तो होगा क्या कि जो उस दिन यूनिट होल्डर रहेंगे उनको भारी फायदा हो जाएगा, 10 रुपया सीधा मिल जाएगा उनको। और जो बेचारे 90 की एनएवी पे चले गए थे, जो बेचारे 90 की एनएवी पे चले गए थे, जो बेचारे 90 की एनएवी पे चले गए तो उनको लॉस हो गया, उनके हिस्से का 10 रुपया किसी और ने मार दिया। भाई अल्टीमेटली उनके हिस्से का वो 10 रुपया था डीएचएफएल का, बट किसी और ने मार लिया, ठीक है, क्योंकि उस दिन तो वो कंपनी ने क्या किया था, उसको हटा दिया था असेट से, क्योंकि वो असेट उनको लग रही थी कि ये मिलने वाली नहीं है। तो ऐसा होता था। तो यहां पे सेबी ने बोला कि आप एक काम करो, आप साइड पॉकेटिंग कर लो, या जिसको बोलते हैं सेग्रीगेटेड पोर्टफोलियो, आप एक काम करो सेग्रीगेट कर लो या साइड पॉकेटिंग कर लो। अब आप समझना ये सेग्रीगेट या साइड पॉकेटिंग होता क्या है, समझने की कोशिश करना। तो मैं बताऊं, यहां पे कंपनी के पास में समझने की कोशिश करना, टोटल जो असेट थी वो टोटल असेट 10 लाख की थी, दस लाख की टोटल असेट थी, ठीक है। इसमें से आपकी खराब असेट कितनी है, किसकी जो डिस्ट्रेस असेट बोल सकते हैं, जिसकी रेटिंग खराब हुई थी, वो एक लाख की थी। तो आप एक काम करो कि जो इस दस लाख की असेट थी उसमें से जो एक लाख की असेट है ना, उसको आप अलग कर दो। एक लाख की असेट है उसको आप अलग कर दो और बाकी नौ लाख की असेट को आप अलग कर दो, ठीक है। नौ लाख की असेट है उसको आप अलग रखो और एक लाख की असेट को आप अलग कर दो। अब जो एक लाख की असेट है उस पोर्टफोलियो को, एक लाख की असेट जिस पोर्टफोलियो में है उसको बोला जाएगा सेग्रीगेटेड पोर्टफोलियो, सेग्रीगेटेड पोर्टफोलियो। और जो टोटल असेट थी दस लाख उसको बोला जाएगा टोटल पोर्टफोलियो। और टोटल पोर्टफोलियो के दो पार्ट हो गए, एक तो सेग्रीगेटेड पोर्टफोलियो बना दो और एक तुम्हारा जो अच्छी असेट है, गुड असेट है, उसको बोला जाएगा मेन पोर्टफोलियो, इसको बोला जाएगा मेन पोर्टफोलियो। अब एक बात समझना, जिस दिन ये इवेंट हुई उस दिन कितने यूनिट होल्डर थे? तो मेन पोर्टफोलियो के यूनिट होल्डर वही दस हजार थे। तो मैं बताऊं मेन पोर्टफोलियो का आपका एनएवी कितना आएगा, नाइंटी आएगा। अब जैसे ही आपने सेग्रीगेट किया, सेग्रीगेट बनाया एक लाख, तो वो जो सेग्रीगेट हुआ ना, उतने की उतनी यूनिट जो है, जो मेन पोर्टफोलियो की यूनिट थी उतनी की उतनी यूनिट होल्डर है वो सेग्रीगेटेड पोर्टफोलियो के यूनिट होल्डर बन जाएंगे। मींस जैसे आप जो थे वो यूनिट होल्डर थे कोटक महिंद्रा म्यूचुअल फंड के और दस हजार यूनिट होल्डर थे, दस हजार यूनिट थी, तो सेग्रीगेट होते ही सेग्रीगेट पोर्टफोलियो की भी दस हजार यूनिट मिल जाएगी। तो यहां पे भी आपकी जो यूनिट्स है वो कितनी हो जाएगी, यहां पे यूनिट्स है वो दस हजार हो जाएगी और यहां पे आपकी एनएवी कितनी आ जाएगी, दस रुपया, और इसको बोला जाता है सेग्रीगेटेड पोर्टफोलियो। मतलब जो टोटल पोर्टफोलियो जो था, जितने यूनिट होल्डर उस दिन थे, जिस दिन ये इवेंट अकर हुआ उस दिन जो जो यूनिट होल्डर थे उनको उतनी की उतनी सेग्रीगेटेड पोर्टफोलियो की यूनिट मिल जाएगी। जैसे मान लो मेरे पास पांच सौ यूनिट थी मेन पोर्टफोलियो की और उन्होंने जैसे ही साइड पॉकेटिंग किया या सेग्रीगेटेड किया उस दिन मुझे पांच सौ यूनिट सेग्रीगेटेड पोर्टफोलियो की भी मिल जाएगी। जो सेग्रीगेटेड पोर्टफोलियो है या साइड पॉकेटिंग वाला पोर्टफोलियो है उसकी भी मुझे पांच सौ यूनिट मिल जाएगी। तो यहां पे जो दस हजार यूनिट थी, जितने भी यूनिट होल्डर थे उनको बेटा दस हजार सेग्रीगेटेड पोर्टफोलियो की भी यूनिट मिल गई। अब एक चीज समझना, ये जो सेग्रीगेटेड पोर्टफोलियो बन गया ना, ये सेग्रीगेटेड पोर्टफोलियो जो बन गया, अब इसमें ना तो रिडम्पशन होगा और ना फ्रेश एंट्री होगी। वो जो साइड पॉकेटिंग कर लिया, वो एक लाख की असेट है, वो साइड पॉकेटिंग कर ली, उसमें ना तो कोई नया यूनिट होल्डर दस रुपए वाली यूनिट खरीद सकता है और ना कोई दस रुपए पे बेच के जा सकता है। वो साइड पॉकेटिंग हो गई, सेग्रीगेटेड पोर्टफोलियो हुआ।
जो भी नया सब्सक्रिप्शन है वो इस मेन पोर्टफोलियो में होगा। अगर आपको बेच के जाना है तो आप 90 रुपीज वाला यूनिट है वो आप बेच के जा सकते हो। अगर कोई नए खरीदते हैं तो वो 90 रुपीज पे यूनिट उनको मिल जाएगा। अब एक चीज समझना, अगर फ्यूचर में डीएचएफएल के मन में भगवान आ गए और डीएचएफएल ने क्या किया, जो डीएचएफएल है, डीएचएफएल ने मान लो वो पैसा लौटा दिया और 1 लाख रुपया कोटक महिंद्रा म्यूचुअल फंड को मिल गया, तो वो सेग्रीगेट पोर्टफोलियो जो बनाया था उसका अगर इस असेट की रिकवरी हो गई 1 लाख की, तो जो ये 10,000 यूनिट होल्डर थे उनको 10-10 रुपया मिल जाएगा। अगर रिकवरी में मान लो 50,000 ही हुआ तो 5-5 रुपया वो सेग्रीगेट जो पोर्टफोलियो के यूनिट होल्डर थे उनको मिल जाएगा। बड़ा ही प्यारा कंसेप्ट है या नहीं? आंसर is yes. नया कंसेप्ट है या नहीं? आंसर is yes. तो आपको अगर कंसेप्ट ठीक लगा है तो इस वीडियो को आप एक काम करो, लाइक कर दो करके, ठीक है, शेयर कर दो और ये चैनल जो है इसको सब्सक्राइब कर दो। यहाँ पे रेड बटन है। सर आप ऐसे कैसे बोल रहे हो? आपने अपने लाइफ में, अपने पास्ट में हमने आपके इतने लेक्चर देखे, आपने कभी हमको लाइक करने को नहीं बोला, कभी शेयर करने को नहीं बोला, कभी सब्सक्राइब करने को नहीं बोला, तो फिर ऐसा क्यों बोल रहे हो? एक्चुअली मैं है ना 2021 में एक नया चैनल क्रिएट करने का सोच रहा हूं जिसमें मैं टैक्स से रिलेटेड कंसेप्ट डालूं, जैसे ये सेग्रीगेट पोर्टफोलियो, तो ये एक नया कंसेप्ट है टैक्स में। अब जो बजट आएगा वो बजट में कुछ नई चीजें आई, तो मैं क्यों ना शॉर्ट वीडियोस बना के और वो वीडियोस पूरे इंडिया में लोगों को हेल्प कर सके टैक्सेशन मैटर पे, और वो मैं चैनल बनाने की कोशिश कर रहा हूं। तो उसके लिए मैं प्रैक्टिस कर रहा हूं। जब ऐसा बोलना पड़ता है कि इस वीडियो को लाइक कर दो और आप इस चैनल को शेयर कर, इस, इस नहीं वीडियो को शेयर कर लो और ये चैनल को सब्सक्राइब कर लो करके, ठीक है। तो आपको जब भी मैं कुछ नया वीडियो डालूंगा आपको उसकी अपडेट मिलती जाएगी, ठीक है। तो देखो अब एक बात समझना, इस कंसेप्ट में अपने लिए क्या है, अपने इनकम टैक्स में क्या अमेंडमेंट हुआ। तो इधर देखो, मेरी तरफ देखो, एक एग्जांपल लेता हूं, समझने की कोशिश करता हूं। कोटक महिंद्रा म्यूचुअल फंड का 10 लाख की असेट थी टोटल पोर्टफोलियो में, 10,000 यूनिट थी। उस दिन वो इवेंट हुआ तो 1 लाख को उधर सेग्रीगेटेड में डाल दिया, मेन पोर्टफोलियो में 9 लाख, तो 90 एनएवी आ गई मेन पोर्टफोलियो की और सेग्रीगेटेड पोर्टफोलियो की 10 रुपीज एनएवी, ठीक है। अब एक चीज समझना, एक बंदा है जिसका नाम है मिस्टर राज। अब राज ने क्या किया था, Raj purchase 1000 units of Kotak debt fund on 19 December 2016 at the rate 60 per unit. मतलब जिस दिन एनएवी 60 थी उस दिन उसने खरीदी थी 1000 यूनिट। अब क्वेश्चन यहां पे ये आता है, मेरी तरफ देखो, मेरी तरफ देखो, मेरी तरफ देखो, मेरी तरफ देखो कि सर एक बात बताओ, राज करके एक बंदा है जिसने कोटक डेट फंड जो है उसकी 19 दिसंबर 2016 को, मतलब आज से कितने साल पहले, 4 साल पहले, 4 साल पहले उसने एक हजार यूनिट खरीदी जो 60 पर यूनिट थी, मींस उस दिन एनएवी 60 रही होगी तो उसने खरीदी थी। अब एक बात समझना, ये जो इवेंट हुआ, ये इवेंट तो अब 2021 में हुआ, तो उसको 1000 यूनिट सेग्रीगेट पोर्टफोलियो की भी मिल गई। भैया 1000 यूनिट उसके पास मेन पोर्टफोलियो की तो है ही है, जो टोटल पोर्टफोलियो था उसमें मेन हो गया, तो मेन वाली तो है ही है, लेकिन इसको सेग्रीगेटेड पोर्टफोलियो की 1000 यूनिट और मिल गई। अब क्वेश्चन यहां पे ये आता है कि सर जो सेग्रीगेटेड पोर्टफोलियो में उसको यूनिट मिली उसकी कॉस्ट क्या ले, क्योंकि भैया उसने तो 1000 यूनिट खरीदी थी और वो 1000 यूनिट उसने जो खरीदी थी वो तो टोटल पोर्टफोलियो की थी, वो तो टोटल पोर्टफोलियो की थी। अब उसमें से सेग्रीगेटेड, एक तो आपका मेन पोर्टफोलियो की 1000 यूनिट वो तो उसके पास है ही है, अब उसको सेग्रीगेटेड पोर्टफोलियो की 1000 यूनिट फ्री में मिल गई। तो क्वेश्चन ये आता है कि what will be the cost of acquisition of unit in segregated portfolio. तो समझना, मैं सिखाने वाला हूं कि what will be the cost of acquisition of units in segregated portfolio. तो सेग्रीगेटेड पोर्टफोलियो की आपको जो यूनिट मिलेगी उसकी कॉस्ट क्या होगी? तो देखो बड़ा इंटरेस्टिंग है, उसकी कॉस्ट क्या होगी। पहले आप ले लो cost of acquisition of units in total portfolio. भाई आपने जो टोटल पोर्टफोलियो की यूनिट खरीदी थी उसकी कॉस्ट क्या थी? तो मेरे को एक बात बताओ, टोटल पोर्टफोलियो में आपने 1000 यूनिट खरीदी थी, तो 1000 यूनिट की 60 रुपीस की कॉस्ट थी, तो मैं बोलूं आपका 60,000 है, ये 60,000 कॉस्ट था, या आप 60 लोगे तो भी चलेगा, ठीक है, आपका मान लो 60,000 कॉस्ट था, मल्टीप्लाई कर दो NAV of asset transferred in segregate portfolio, तो multiply by NAV, NAV of asset transferred in segregated portfolio और divide by NAV of asset in total portfolio. तो देखो बड़ा सिंपल है, मेरी कॉस्ट कितनी थी पर यूनिट की, 60 थी, टोटल 60,000 था। मल्टीप्लाई करो NAV of asset transferred in segregated portfolio, segregated portfolio में कितना एनएवी का असेट ट्रांसफर हुआ, 10 रुपए का, तो मल्टीप्लाई 10 करो और डिवाइड बाय तुम्हारा टोटल पोर्टफोलियो का बिफोर सेग्रीगेशन क्या एनएवी था, तो मैं बोलूं मल्टीप्लाई बाय 10 और डिवाइड बाय 100, तो आपका यहां आ गया 6000, और मैं बता दूं 6000 डिवाइड बाय आपके पास 1000 यूनिट ही है, तो मैं बताऊं आपका 6 पर यूनिट आ गया।
तो भैया आपको जो सेग्रीगेट पोर्टफोलियो की, जो सेग्रीगेटेड साइड पॉकेटिंग वाले पोर्टफोलियो की हजार यूनिट मिली, उसमें पर यूनिट की कॉस्ट आपको सिक्स रुपीज लेना है। जो पर यूनिट की आपको कॉस्ट लेना है वो पर यूनिट की कॉस्ट आपको कितना लेना है, सिक्स रुपीज लेना है। अब आप मुझे ये बोलोगे कि सर ये मेन पोर्टफोलियो की यूनिट है उसका क्या ले कॉस्ट, तो बढ़िया सिंपल सी बात है, मेन पोर्टफोलियो की यूनिट का कॉस्ट क्या लेंगे, तो cost of acquisition of main portfolio. तो मेन पोर्टफोलियो की आपकी यूनिट का कॉस्ट क्या लेंगे, टोटल कॉस्ट था कितना, टोटल पोर्टफोलियो की यूनिट का साठ रुपया था, छह रुपया इसका आ गया, तो मैं बताऊं फिफ्टी फोर रुपीज आपका कॉस्ट पर यूनिट जो है वो आपके मेन पोर्टफोलियो की कॉस्ट आ जाएगी। फिफ्टी फोर कॉस्ट पर यूनिट है वो आपके मेन पोर्टफोलियो की कॉस्ट आ जाएगी। You got my point और नॉट? अरे guys tell me you understood my point और नॉट, आपको समझा या नहीं समझा? राइट आंसर is हमको समझा। तो देखो मैंने बोला सेग्रीगेट पोर्टफोलियो की कॉस्ट कैसे निकालोगे, टोटल जब यूनिट खरीदी तब उसकी यूनिट की एनएवी क्या थी, मल्टीप्लाई बाय कितने एनएवी की असेट उधर ट्रांसफर हुई और डिवाइड बाय टोटल पोर्टफोलियो की एनएवी कितनी थी, वो सेग्रीगेट पोर्टफोलियो की आपके जो है वो कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन आ जाएगा। और मेन पोर्टफोलियो का जो टोटल पोर्टफोलियो के एक्विजिशन का कॉस्ट था माइनस सेग्रीगेट वाला हटा दो तो मेन पोर्टफोलियो की कॉस्ट आ जाएगी करके, ठीक है। अब एक चीज समझना सर, पीरियड ऑफ होल्डिंग कहां से लेंगे हम? सर पीरियड ऑफ होल्डिंग कहां से लेंगे, तो बड़ी सिंपल सी बात है, आपका जो मेन पोर्टफोलियो की हजार यूनिट है उसका पीरियड ऑफ होल्डिंग आप वहीं से लोगे जब आपने खरीदा था, that is 19 दिसंबर 2016 से। 19 दिसंबर 2016 से। और एक बात बता दूं, आप जो सेग्रीगेटेड पोर्टफोलियो की छह रुपए वाली जो यूनिट है वो छह रुपए वाली यूनिट की भी आप पीरियड ऑफ होल्डिंग है वो 19 दिसंबर 2016 से ही लोगे। मींस यहां पे सेग्रीगेट पोर्टफोलियो का जो भी यूनिट है उसका पीरियड ऑफ होल्डिंग लेते टाइम जो टोटल पोर्टफोलियो का पीरियड ऑफ होल्डिंग है वो भी लोगे, मतलब आपने कब खरीदा था, जो मेन पोर्टफोलियो टोटल पोर्टफोलियो में यूनिट कब खरीदा था, वहां से आपको पीरियड ऑफ होल्डिंग लेना है। You got my point और not? Yes. तो मैं बताऊं, अब आप समझो, ये तुम्हारा जो टोटल पोर्टफोलियो था, टोटल पोर्टफोलियो था उसके दो पार्ट हो गए, एक तो मेन पोर्टफोलियो, एक सेग्रीगेटेड पोर्टफोलियो। अब मेन पोर्टफोलियो की यूनिट जब भी आप बेचोगे, मान लो फ्यूचर में जाके आपने एक सौ बीस रुपए में बेच दिया, तो कॉस्ट क्या लोगे? 54। कॉस्ट क्या लोगे? 54। और ये जब अगर इसका रिडेम्पशन होता है फ्यूचर में जाके, जो आपकी बैड असेट थी इसका रिडेम्पशन होता है, तो इसकी आप कॉस्ट क्या लोगे? छह रुपया लोगे। क्या लोगे? छह रुपया लोगे। You got my point और not? Yes. चलो, so this is the completion of part of your segregate portfolio और साइड पॉकेटिंग। तो आप अपनी बुक में देख सकते हो, यहां से चालू हो रहा है सेग्रीगेटेड पोर्टफोलियो, तो जिसके पास बुक रहे आप देख लो। और फिर मैंने यहां पे एक एग्जांपल भी दे रखा है, this is one example.
एग्जाम्पल आप देख लो, this is last year से एप्लीकेबल असेसमेंट है 2021 से, रेट्रोस्पेक्टिव अमेंडमेंट है ये असेसमेंट ईयर 2021 से, मींस प्रीवियस ईयर 1920 पे भी ये एप्लीकेबल है, but this is added by finance act 2020 से। चलो तो इसको आपको पढ़ना है तो पढ़ लो, मैंने पूरा एक्सप्लेन करके दिया है ऐसा क्यों लाया, क्यों लाया, क्या लाया, फिर कॉस्ट क्या लेंगे, पीरियड ऑफ होल्डिंग क्या लेंगे, ठीक है, सेग्रीगेटेड पोर्टफोलियो क्या होता है, मेन पोर्टफोलियो क्या होता है, टोटल पोर्टफोलियो क्या होता है, वो भी बताया मैंने। और उसके बाद मैंने आपको ये क्वेश्चन दिया है, आप देखोगे तो आपको समझ जाएगा। Yes, done people. So this is one amendment in capital gain. उसके बाद कैपिटल गेन में एग्जेम्पशन पार्ट में ऐसा कोई अमेंडमेंट है नहीं, एग्जेम्पशन पार्ट में ऐसा कोई भी अमेंडमेंट नहीं है। एक चीज है कि जो स्टार्टअप का डेफिनेशन है ना वो चेंज हुआ है। जो एलिजिबल स्टार्टअप है वो एलिजिबल स्टार्टअप किसको बोलते हैं कि एलिजिबल स्टार्टअप इनकॉर्पोरेट होना चाहिए 1/4/2016 से लेके यहाँ पे पहले 1 अप्रैल 2020 लिखा हुआ था, now it is 1 April 2021। And उसका जिस ईयर में 80IAC में डिडक्शन ले रहा है उस ईयर का आपका जो, जो है क्या बोलते हैं टर्नओवर, वो पहले 25 करोड़ से ज्यादा नहीं होना चाहिए था, now it is increase to 100 crore. क्या 100 करोड़ से ज्यादा नहीं होना चाहिए जिस ईयर में 80IAC का डिडक्शन लिया है उस ईयर में, ठीक है। उसके बाद आपका यहाँ पे कोई भी अमेंडमेंट नहीं है in capital gain. So capital gain के बाद अपन आईएफओएस की बात करेंगे तो आईएफओएस में एक ही अमेंडमेंट है जो मैंने आपको बताया कि जो 56,210 है वो 56,210 में यहाँ पे 110% हो गया 105% की जगह। तो आईएफओएस में अगर कोई भी प्रॉपर्टी आप जो है, अ, लाइक, अ, क्या बोलते हैं उसको, ऐसी कोई प्रॉपर्टी जो इमूवेबल प्रॉपर्टी है वो अगर आप लो कंसिडरेशन पे एक्वायर करते हो, आप क्या करते हो, इमूवेबल प्रॉपर्टी अगर लो कंसिडरेशन पे एक्वायर करते हो, लो कंसिडरेशन पे एक्वायर करते हो तो आपका difference between SDV and consideration should be more than 50,000 and SDV is more than 110% of consideration, तो उस केस में वो डिफरेंस है उस पर आपको आईएफओएस में टैक्स लग जाएगा। ये एक अमेंडमेंट है, ठीक है। उसके बाद उसके बाद उसके बाद उसके बाद एक अमेंडमेंट्स आपका जो है वो 43 सीए, 43 सीए में भी वही 110% हो गया। जो टॉलरेंस बैंड है जो 105% था, ये तीनों सेक्शन में 50 सी में, 56 टू 10 में एंड 43 सीए में जो 105% हुआ करता था, now it is 110%। अब एक चीज समझना, आपको सेक्शन 57 में एक अमेंडमेंट मिलेगा और सेक्शन 57 वाला जो अमेंडमेंट है ये ज्यादा अच्छे से समझ में आएगा जब मैं आपको डिविडेंड वाला अमेंडमेंट कराऊंगा, क्योंकि इस बार डिविडेंड जो है वो डिविडेंड टैक्सेबल होने वाला है, शेयर होल्डर के हाथ में कोई एग्जेम्पशन वगैरह नहीं है। 1150 हट गया है, 1150, 115R सब हट गया है। अब एक चीज समझना, जो डिविडेंड होता है वो आपके लिए डिविडेंड is taxable, IFOS में टैक्सेबल होता है। अब डिविडेंड के सामने कोई खर्चे अलाउ नहीं होंगे। Dividend as well as UTI mutual fund का जो आपको इनकम मिलता है उस वो टैक्सेबल होगा आईएफओएस में, उसके सामने कोई खर्चे नहीं अलाउ होंगे। एक खर्चा अलाउ होगा, that is interest on loan taken for the acquisition of that shares और यूनिट। मतलब आपने जो शेयर्स और यूनिट खरीदने के लिए कोई लोन लिया था तो उस लोन का जो इंटरेस्ट है वो इंटरेस्ट अलाउ होगा और कुछ भी अलाउ नहीं होगा। और इंटरेस्ट का भी लिमिट है कि इंटरेस्ट जो है वो आपका 20% ऑफ डिविडेंड से ज्यादा अलाउ नहीं होगा। मीन्स जो भी आपका डिविडेंड है उस डिविडेंड का 20% से ज्यादा जो है वो आपका इंटरेस्ट अलाउ नहीं होगा। So this is one amendment कि in case of dividend and income from UTI mutual fund only interest expenses allowed and that too up to 20% of such dividend और income from UTI mutual fund. ज्यादा बेटर मैं आपको समझाऊंगा जब डिविडेंड वाला टॉपिक करेंगे, ठीक है। चलो, so thanks a lot people, that's enough for today. इसके आगे के अमेंडमेंट है वो अपन अगले लेक्चर में लेंगे। ऐसे आपको लेक्चर मिलते जाएंगे, थोड़ा टाइम देना मुझे करके, ठीक है। ऐसे रोज रोज मैसेज मत करना कि सर अभी दूसरा अमेंडमेंट लेक्चर कब आ रहा है, तीसरा कब आ रहा है, आएगा, सब आ जाएगा। ये मैं आपको प्रॉमिस करता हूँ कि सब जितने भी अमेंडमेंट है, केस लॉज है, रिविजन है, सब मैं आपको जैसे यूट्यूब पे पहले देता था वैसे ही मैं देता रहूंगा करके, ठीक है। बिकॉज पास होना है आपको, और जिस दिन पास हो जाओगे मजा आ जाएगा करके, ठीक है। सच्ची मजा तभी आएगा जब आप पास होंगे, सीए बनोगे करके, ठीक है। और बनना है फटाफट, आपको सीए बनना है, आगे बढ़ना है, जैसे दुनिया चल रही है वैसे अपने को भी चलना है। और 2020 ऑब्वियसली सबके लिए अच्छा नहीं रहा, होप सो 2021 हम सब के लिए बहुत बढ़िया रहे और आप सब लोग सीए बन जाओ तो मजा आ जाएगा सच्ची, ठीक है। चलो thanks a lot people, आज के लिए इतना बहुत है, अगले लेक्चर में अपन कंटिन्यू करेंगे आगे के अमेंडमेंट, ठीक है। चलो thanks a lot.